तो जैसा कि कल मैंने आपको 28 क्वेश्चन दिए थे लगाने के लिए, बेहतरीन वाले, शानदार वाले, इसमें कुछ सरल क्वेश्चन थे, कुछ कठिन क्वेश्चन थे। बढ़िया तरीके से आपने इन क्वेश्चनों को लगाया होगा। यदि नहीं लगाया है, किसी सवाल में कहीं पर कोई अटक गए हो, प्रॉब्लम आ रही है, तो परेशान होने की तो कोई दिक्कत है नहीं, क्योंकि इन 28 सवालों को बढ़िया तरीके से, शानदार तरीके से, जबरदस्त तरीके से आज हम लोग कवर करने वाले हैं। तो वीडियो को शुरू से लेके आखिरी तक देखना है। एंड हेलो प्यारो, स्वागत है आप सभी का XPclasses में। मेरा नाम है मुकुंद और हम लोग आगे बढ़ चलते हैं विजयी भव सीरीज के अगले एपिसोड में, अगले लेक्चर के अंतर्गत, जिसके अंतर्गत मैं आपको समाकलन बता रहा हूं। बोर्ड एग्जाम को ध्यान में रखते हुए एक एक सवाल, हर तरीके का सवाल, हर कैटेगरी का सवाल यहां पर आपको मिलेगा, क्योंकि समाकलन आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। पुराने वीडियो नहीं देखे, लिंक आपको पिन कमेंट्स के अंतर्गत मिल जाएगी, वहां पर जाइए, बढ़िया तरीके से पुराने वीडियो लेक्चर को देखिए, कंप्लीट कीजिए और समाकलन परफेक्ट कीजिए। इस बात को ध्यान रखिएगा, समाकलन बेहतरीन करते जाइएगा। और हम लोग आगे बढ़ चलते हैं अपने कल की एक्सरसाइज पर। कल जो मैंने आपको 28 सवाल दिए थे उनको हम लोग बेहतरीन तरीके से लगाने वाले हैं, देखने वाले हैं। आप मुझे बताइएगा कि इन 28 सवाल में से आपने कितने बने, आपसे कितने हो गए सवाल, कितने आपने सवालों को लगाया है, ट्राई किया है। बहुत ही सिंपल, सरल, साधारण से सवालों पर आप चर्चा करेंगे। ऐसे बहुत सारे सवाल हैं जो आपके बोर्ड पेपर में पूछे गए हैं, उनको भी हम लोग कवर करने वाले हैं, ठीक है ना। तो प्रतिस्थापन समाकलन आज का अपना टॉपिक होने वाला है, integration of sine m x. तो मैंने आपको सिखाया है कि यदि x के साथ किसी चीज का गुणा है तो वो चीज बटे में चली जाती है। तो इस हिसाब से अगर आप जाते हो तो ये सवाल आपको बहुत आसानी हो जाएगा। माइनस का कॉस, साइन का क्या होता है, माइनस का कॉस, और mx है तो mx हो जाएगा, बटे में x के साथ m है तो m आएगा बटे में, और प्लस c करके ये अपना आंसर हो जाएगा इतना, ठीक है ना। इस तरीके से जा सकते हो। अगर आप प्रतिस्थापन से जाते हो, किस तरीके से जाते हो, अगर आप प्रतिस्थापन करते हो, प्रतिस्थापन आपको कैसे करना है बात समझिएगा, प्रतिस्थापन हम लोग कैसे करते हैं, ठीक है ना। तो प्रतिस्थापन करने के लिए यहां पर देखो हमारे पास क्या है, mx है। क्या है हमारे पास, mx है। और आपने फॉर्मूला क्या पढ़ रखा है, आपने फॉर्मूला ये पढ़ा है कि sin x dx बराबर माइनस का cos x plus c, ठीक है ना। आपने जो सूत्र पढ़ा है ये सूत्र पढ़ा है, लेकिन हम अगर बात करें यहां पर तो यहां पर दिया है sin mx, है ना, क्या दिया है, sin mx। तो क्या करेंगे, इस mx को आप मानेंगे कुछ, इस mx को हम लोग t मान लेंगे, ठीक है। तो यहां पर आप कहेंगे माना माना mx बराबर t। अब अवकलन करेंगे, अब अवकलन यहां पर कैसे करेंगे वो समझिए। तो अवकलन करने के लिए आप क्या करते हैं, m को बाहर रखेंगे, x का हो जाएगा dx, x का हो जाएगा dx और t का हो जाएगा हमारे पास dt। अब आप कहेंगे सर ये कैसे, किस तरीके से अवकलन कर दिया, तो अवकलन आपको याद होगा हम लोग किस तरीके से करते थे, x के सापेक्ष अवकलन करते थे। किस तरीके से, x के सापेक्ष, ऐसे लिखते थे d upon d x एम एक्स बराबर d upon d x and t, इस तरीके से करते थे कि ना, इस तरीके से करते थे। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे कि m बाहर आएगा और x का हो जाएगा कितना, वन बराबर यहाँ हो जाएगा हमारे पास dt बटे dx। अब आप क्या करेंगे, ये जो dx है इसको यहाँ पर उठा के ले आएंगे, ठीक है। तो यहाँ आप लेके आएंगे तो आप कहेंगे m dx बराबर dt। तो ये जो चीज है इस चीज को हम लोग यहाँ पर डायरेक्ट करने वाले हैं। कैसे करने वाले हैं, इस चीज को हम लोग, ये जो आपको सिस्टम मिला m dx बराबर dt, इस सिस्टम को हम लोग डायरेक्ट करने वाले हैं। अब वो चीज समझिए डायरेक्ट हम लोग कैसे अप्लाई कर रहे हैं। अगर मैं बात करता हूं इस चीज की, देखिएगा इस चीज को आप सीधे सीधे ले लीजिए, ठीक है, इस चीज को आप लोग सीधे सीधे ले लीजिए यहां पर इस तरीके से, ठीक है ना, गॉट it. इस सिस्टम को हम लोग सीधे सीधे ले रहे हैं यहां पर डायरेक्ट। हमने कहा भाई ये जो सवाल आपका दिया था mx दिया था, है ना, यहाँ mx को हम लोग t मान ले, mx बराबर t, m बाहर आया, x का हमने किया dx और t का कर दिया dt, बस। अब यहां पर आपको देखो ये क्या दिया सवाल में, dx दिया, तो dx दिया तो हम dx की वैल्यू निकाल लेंगे। किसकी वैल्यू निकालेंगे, dx की। तो आप कहेंगे dx बराबर dt बटे m, dx बराबर dt बटे m, ये करने वाले हैं यहाँ पर, ठीक है ना, dx बराबर dt बटे m करने वाले हैं। तो चलिए अगर हम प्रतिस्थापन से करते हैं तो इस तरीके से करते हैं, या फिर आप डायरेक्ट करेंगे तो इस तरीके से आपका डायरेक्ट सिस्टम हो जाएगा, ठीक है। हाँ डायरेक्ट तो ये हो गया, लेकिन मान लीजिए अगर एक नंबर में सवाल आ जाता है तो आप बेहतर तरीके से क्या करें कि ये प्रतिस्थापन लगाएं, ठीक है। क्या लगाएं आप, फिर इस उस केस में आप प्रतिस्थापन करें। एक नंबर का सवाल थोड़ा लगना तो चाहिए, एक लाइन में आंसर दे दोगे क्या मजा आएगा, है ना। तो ये यहाँ पर रखते हैं अगर हम लोग, तो यहाँ आप कहेंगे इंटीग्रेशन ऑफ mx की जगह आपको रखना है t, तो आप कहेंगे sin t इंटू और dx की जगह आपको कह रहा है dt बटे m, क्या कह रहा है dt बटे m। तो यहां से आपको क्या मिलेगा, sin t का हो जाएगा माइनस का cos t इंटू का dt बटे इंटू का, ये dt तो हट जाएगा ना, हाँ वन अपॉन एम बाहर आ जाएगा इंटू का वन अपॉन एम। तो यहाँ पर आप और प्लस का एक c ले लेंगे, प्लस का एक c, इस तरीके से बन जाएगा, ठीक है ना भाई। sin t का हो जाएगा हमारे पास माइनस का cos t, one upon m बाहर निकाल लोगे, प्लस का c हो जाएगा, और t के स्थान पे हम रख देंगे mx, ठीक है। तो जब आप t के स्थान पे mx रख रहे हैं तो ये हो जाएगा हमारे पास फाइनली माइनस का cos mx upon m plus c, ठीक है। और यही चीज तो मैंने आपको डायरेक्ट समझा रखी है कि यदि x के साथ किसी भी चीज का गुणा है तो वो चीज क्या होगी, बटे में आ जाएगी। तो कुछ इस तरीके से प्रतिस्थापन होता है। आई थिंक सो आपको प्रतिस्थापन में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी अगर आप लोगों ने मेरा कोर्स वाला वीडियो देख रखे हैं एनसीईआरटी के, ठीक है। ये आपके समाकलन की कुछ एक्स्ट्रा तैयारी हो रही है, क्योंकि समाकलन आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी है, और इसीलिए मैंने लिखा है कि समाकलन में सफलता है, है ना। हाँ, इसीलिए ये विजयी भव सीरीज है, और इसीलिए मैं ये चाहता हूँ कि आप थोड़ा बहुत शेयर वगैरह कर दें, थोड़ा सा मेरा बढ़िया अच्छा मुझे फील गुड फील गुड महसूस हो, है तो आप लोग थोड़ा शेयर वगैरह कर दिया करिए, लाइक कर दिया करिए, मजा आ जाए, ठीक है।
और अगला सवाल हमारे पास है two x into sine x square plus one d x. अब ये देखो किसी भी तरीके से डायरेक्ट नहीं होगा, है ना। अभी अपन लोग सवाल काफी हद तक डायरेक्ट करते आ रहे हैं, तो ये डायरेक्ट नहीं होगा, तो फिर कैसे होगा? फिर आप सोचोगे कि किसको मानोगे, तो यहाँ साइन को मानने से किसी भी तरह का कोई फायदा नहीं होगा। अगर आप एक्स स्क्वायर प्लस वन को टी मान लोगे, एक्स स्क्वायर प्लस वन को टी मानने पर एक्स स्क्वायर का अवकलन टू एक्स होता है, तो हमको टू एक्स मिल जाएगा। यही आप कर रहे हैं। आप क्या कह रहे हैं, यहां पर हम लोग ने कहा भी माना एक्स स्क्वायर प्लस वन बराबर हम लोग ने क्या मान लिया, टी, ठीक है, माना एक्स स्क्वायर प्लस वन बराबर टी। अब इसका आप अवकलन करेंगे तो एक्स स्क्वायर का अवकलन टू एक्स इंटू वन का तो जीरो हो जाएगा, एक्स स्क्वायर का अवकलन टू एक्स होगा, वन का जीरो हो जाएगा, इंटू में आप डी एक्स ले लेंगे, बराबर में आप डी टी ले लेंगे, ठीक है। एक्स का हो जाएगा डी एक्स और टी के लिए हो जाएगा डी टी। अब देखो ये टू एक्स है और ये डी एक्स है, तो टू एक्स और डी एक्स इंटू में हो जाएगा हमारे पास सिंपली डी टी, और वहां पर एक्स स्क्वायर प्लस वन की जगह पर एक्स स्क्वायर प्लस वन की जगह पर हम लोग रख देंगे टी, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा integration two x d x हो रहा है डी टी, और ये हो रहा हमारे पास sine t, sine t into का डी टी। तो आप इसका फॉर्मूला अच्छे से जानते हैं, माइनस का कॉस टी प्लस सी, और टी के स्थान पे आपको रखना है minus cos t square minus cos t के स्थान पे आपको रखना है एक्स स्क्वायर प्लस वन करके, ठीक है, x square plus one plus c करके ये आप फाइनल रख देंगे। ये हो गया दूसरा क्वेश्चन, बहुत आसान है, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं, बहुत आसान है। चलिए आगे बढ़ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर तीन देखते हैं, बहुत ही सिंपल चीज है। देखिए पावर फाइव दिया है, पावर फाइव, तो आप डायरेक्ट भी जा सकते हो या फिर आप टी मान के भी जा सकते हो, मैं दोनों तरीके से बता रहा हूँ, ठीक है, डायरेक्ट भी बताऊंगा और टी मान के भी। देखिए डायरेक्ट कैसे, आप कहेंगे भाई ये हमारा पावर वाला फॉर्मूला हो रहा है। पहले अगर मैं डायरेक्ट की बात कर लेता हूं तो पावर वाला फॉर्मूला हो रहा है, उस हिसाब से क्या होता है, फोर माइनस का नाइन एक्स और पावर में एक जोड़ेंगे, पांच में एक जोड़ेंगे तो छह, अच्छा जो घात बनेगी उसको हम लोग नीचे ले आएंगे तो ये हो जाएगा बट्टे छह। अच्छा एक्स के साथ किस चीज का गुणा है, आप कहेंगे एक्स के साथ माइनस नौ का गुणा है, एक्स के साथ किसका गुणा है, माइनस नौ का। अब अगर एक्स के साथ माइनस नौ का गुणा है तो मैंने आपसे कहा है जिस चीज का गुणा होगा एक्स के साथ उसको हम नीचे ले आएंगे, तो माइनस नौ, माइनस नौ के नीचे हम एक लिख सकते हैं, और ये चीज क्या होगी, ये पलटेगी, यानी एक ऊपर जाएगा माइनस नौ नीचे जाएगा, तो बेसिकली माइनस नौ का गुणा होगा छह के साथ, ठीक है। तो हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं इस चीज को कि हम लोग कह रहे हैं यहाँ पर जो माइनस नौ आएगा वो यहाँ ले लिया हमने इस तरीके से, ठीक है ना, बात क्लियर है। फोर माइनस नाइन एक्स की पावर फाइव है, अब ये पावर वाला फॉर्मूले से जाएगा तो उस हिसाब से होता है कि जो घात होगी उसमें एक जोड़ देंगे तो पांच में एक जोड़ेंगे तो छह हो जाएगा। अच्छा जो पावर बनती है उसको नीचे ले आएंगे, छह ले आएंगे।
X के साथ क्या है, माइनस नौ है, तो x के साथ माइनस नौ है तो माइनस नौ बटे में आ जाएगा, सिंपल, और एक अचर पद c आ जाएगा। अब देखो यहाँ पर क्या हो जाएगा, नौ चौको नौ चौका चौवन होता है, है ना, तो नौ चौका चौवन ले लेंगे, माइनस का वन अपॉन फिफ्टी फोर और ये हो जाएगा फोर माइनस का नाइन एक्स की पावर सिक्स प्लस सी करके इतना हो जाएगा, ठीक है। अब अगर मैं वही बात करूं प्रतिस्थापन से आप इसको कैसे लगा सकते थे, ठीक है, अगर आपको प्रतिस्थापन से लगाना है तो कैसे लगाओगे, ये जो अंदर दिया है इसको मान लोगे, फोर माइनस माना, आप कहेंगे माना फोर माइनस का nine x equal to t, अवकलन करेंगे चार का जीरो माइनस नौ बाहर, एक्स का dx बराबर में dt, simple. अच्छा dx बराबर कितना मिल जाएगा हमारे पास, माइनस वन अपॉन नाइन, भाई माइनस नौ का भाग करोगे तो dx बराबर minus one upon nine d t इतना मिल जाएगा। ये चीज आप रिप्लेस कर दोगे, ठीक है, इतना सिस्टम आप रिप्लेस करोगे, तो जब आप इतना सिस्टम आप यहां से रिप्लेस कर रहे हो तो आप कह रहे हो integration of four minus nine x की जगह आएगा t, तो t की घात पांच कितना हो जाएगा, t की घात पांच हो जाएगा, इनटू में dx की जगह आप करेंगे माइनस का वन अपॉन नाइन माइनस का one upon nine and d t, ठीक है, dx की जगह माइनस का one upon nine and d t. अब यहां पर आप क्या करेंगे, माइनस के वन अपॉन नाइन को बाहर निकालेंगे, माइनस के वन अपॉन नाइन को आप बाहर निकालेंगे, t की घात पांच प्लस और t की घात पांच और इंटू dt। अच्छा t की घात पांच का कितना हो जाएगा, आप कहेंगे घात में एक जोड़ना है बटे छह आ जाएगा, जो घात वो नीचे ले आएंगे प्लस सी। तो सिंपली आप कह रहे हैं नौ छह चौवन माइनस का फिफ्टी फोर और t के स्थान पे आपको रखना है फोर माइनस का फोर माइनस नाइन एक्स की पावर सिक्स प्लस सी करके, ये हमारा कुल आंसर होगा। तो प्रतिस्थापन से आप ऐसे जा सकते हो, डायरेक्ट भी आपका सिस्टम वही जाएगा, ठीक है ना। तो डायरेक्ट जाना चाहो तो डायरेक्ट जाओ, कोई दिक्कत नहीं, प्रतिस्थापन से आप ऐसे जा रहे हैं, ठीक है। अगला सवाल देखते हैं फटाफट से, क्या दिया देखिए, कितनी बार पूछा, 2002 में, 3 में, 9 में, 10 में, 15 में। अच्छा सवाल है और सिंपल सवाल है, कई बार पूछा जा चुका है, ऐसा कोई कठिन सवाल भी नहीं है। अगर मैं बात करूं कॉस की पावर फोर एक्स माइनस साइन की पावर फोर एक्स, करना क्या है वो समझो, ठीक है। तो यहां पर आप कह रहे हैं इंटीग्रेशन, अच्छा इसको आप लिख सकते हैं कॉस स्क्वायर एक्स का होल स्क्वायर, ऐसा लिख सकते हैं भाई, घात चार है ना, तो कॉस स्क्वायर एक्स का होल स्क्वायर माइनस का साइन स्क्वायर एक्स का होल स्क्वायर एंड dx, ऐसे कर सकते हैं। यहां पर आप a square minus b square कर रहे हैं, यानी एक बार प्लस में कर रहे हैं, एक बार आप माइनस में कर रहे हैं, गॉट it ना। हाँ, कॉस स्क्वायर एक्स माइनस का साइन स्क्वायर एक्स माइनस का sine square x and dx, इतना कर लेंगे, बहुत बढ़िया। यहां आप अच्छे से जानते हैं cos square theta plus sine square theta, यानी कि sine square theta plus cos square theta, ये वैल्यू हो जाएगी वन। और ये होता है हमारे पास फॉर्मूला, किसका फॉर्मूला होता है, कॉस टू थीटा वाला फॉर्मूला जा रहा है, ठीक है ना। हाँ, तो कॉस टू थीटा के चार पांच फॉर्मूले होते हैं, इनको आपको अच्छे से ध्यान रखना है। Cos square x minus sine square x क्या होगा, कॉस टू एक्स हो जाएगा, ये हो जाएगी वन वैल्यू। तो यहां पर आप कहेंगे कॉस टू एक्स इंटू का डी एक्स। अब आप आसानी से बता पाएंगे कॉस टू एक्स हो जाएगा हमारे पास साइन टू एक्स अपॉन में टू प्लस का सी। अब यहां पर प्रतिस्थापन करने की जरूरत नहीं, देखिए सवाल इस तरीके से हो गया। अब आपको समझना होगा, अगर जैसे ये डायरेक्ट जा रहा है कॉस टू एक्स, तो यहां पर अगर प्रतिस्थापन अगर टू एक्स का मानोगे टी, क्या फायदा, तो यहाँ डायरेक्ट जाओ, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो ये सोच आपकी एकदम पक्की होनी चाहिए कि आपको प्रतिस्थापन अगर करना भी है ताकि आपका टाइम ज्यादा ना लगे तो कहाँ करने की जरूरत है, ठीक है। तो आप सिंपली कह देंगे इतना आपको क्लियर है कि कॉस का होता है साइन और टू एक्स है तो टू एक्स होगा, एक्स के साथ दो का गुणा बटे दो प्लस सी, तो ये हमारा फाइनल आंसर हो जाएगा। बहुत सिंपल चीज थी, ठीक है ना। आगे बढ़ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर पांच देखिए, cos square x d x दो हजार उन्नीस का सवाल है, पूछा गया, बहुत ही आसान है। इस तरीके के जो चीजें हुई हैं वो पहले भी हुई हैं। देखिए कॉस टू थीटा के लिए अगर मैं बात करता हूँ, कॉस टू थीटा के लिए तो कई फॉर्मूले होते हैं, जिसमें से होता है हमारा एक formula cos square theta minus का साइन स्क्वायर थीटा, ये होता है कि नहीं होता है? बिल्कुल होता है। एक होता है हमारे पास two cos square theta minus one होता है, एक होता है हमारे पास वन माइनस का टू साइन स्क्वायर थीटा, और एक होता है हमारे पास वन माइनस का टेन स्क्वायर थीटा अपॉन में वन प्लस का टेन स्क्वायर थीटा। तो देखो कॉस टू थीटा के लिए, कॉस टू थीटा के लिए हमारे पास कई फॉर्मूले होते हैं जिनको आप बढ़िया तरीके से ध्यान रख सकते हो, ठीक है। हाँ, तो इनको आपको अच्छे से याद रखना है, ये फॉर्मूले होते हैं, बढ़िया मैंने स्टार भी लगा दी। अब यहाँ पर क्या इस्तेमाल करोगे, कॉस स्क्वायर एक्स है तो कॉस स्क्वायर एक्स आपको कहाँ मिलता है, कॉस स्क्वायर एक्स आपको यहाँ मिलता है, ठीक है ना, इस जगह मिलता है तो इस जगह का इस्तेमाल करने वाले, यानी आप यहाँ पर कहेंगे कि कॉस टू थीटा बराबर, कॉस टू थीटा बराबर कितना, two cos square theta minus one, two cos square theta minus one, और उसके बाद आप ले लेंगे यहां से कहेंगे कॉस स्क्वायर थीटा बराबर कॉस टू थीटा। अच्छा माइनस एक पक्षांतर होगा तो प्लस एक हो जाएगा और दो का भाग होगा तो दो का गुणा है तो भाग हो जाएगा, तो cos two theta plus one upon two, ठीक है। तो बेसिकली हम लोग इस चीज का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है, हम्म, ये इस्तेमाल कर लेंगे। और यहाँ पर आप करते हैं कॉस स्क्वायर एक्स की जगह cos two x, cos two x plus one upon में टू, और ये हो जाएगा हमारे पास डी एक्स करके, ठीक है। तो एक बटे दो बाहर आएगा, ठीक है भाई। कॉस टू एक्स का समाकलन करेंगे तो आपके पास हो जाएगा sine two x upon two, ठीक है, sine two x upon two, one का समाकलन करेंगे तो एक्स मिलेगा और प्लस सी हो जाएगा। तो यहां से हमारे पास आंसर कितना होगा, one upon four, one upon four sine two x plus one upon two x plus c करके ये हमारा फाइनल आंसर हो जाएगा। सिंपल है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं ना। हाँ देख लेना, कहीं कोई दिक्कत हो रिवर्स कर लेना, समझ लेना। बहुत ही आसान चले आ रहे हैं सब कुछ चीजें। आगे बढ़ चलते हैं क्वेश्चन नंबर पांच के बाद क्वेश्चन नंबर छह आपको क्या कह रहा है, देखिए दो हज़ार दो में, नौ में, दस में, अठारह में कितनी बार पूछा गया सवाल है, जबकि सवाल बहुत आसान है। क्यों? क्योंकि यदि आपको ये पता है कि sine three theta, sine three theta होता है थ्री साइन थीटा माइनस का फोर साइन क्यूब थीटा, ये होता है फॉर्मूला, ठीक है। अब साइन थ्री थीटा में ये साइन क्यूब थीटा हमको मिल जाता है, तो यहां से हम साइन क्यूब थीटा की वैल्यू निकाल पाएंगे आसानी से। साइन क्यूब थीटा की जो वैल्यू आएगी वो हो जाएगी, इसका पक्षांतर करेंगे साइन थ्री थीटा घटेगा तो थ्री साइन थीटा माइनस का साइन थ्री थीटा और चार का गुणा है तो चार का भाग करेंगे, ये बनेगा। साइन क्यूब थीटा के लिए आप ये बनाओगे और वो कहां से आएगा, ये आएगा साइन थ्री थीटा से। ये फॉर्मूला तैयार होना चाहिए, साइन थ्री थीटा बराबर थ्री साइन थीटा माइनस का फोर साइन क्यूब थीटा, और यहां से आप सिंपली निकाल पाएंगे, ठीक है। तो ये अपना फॉर्मूला आपको याद रखना है, ठीक है। हाँ चलिए आगे बढ़ चलते हैं और ये वैल्यू यहां पर आप रिप्लेस मारेंगे तो यहां आप कहेंगे ये हो रहा था हमारे पास थ्री साइन एक्स माइनस का साइन थ्री एक्स अपॉन में फोर एंड डी एक्स, ये सिस्टम है। देखिए वन अपॉन फोर बाहर आएगा सिंपली, अच्छी बात है। यहाँ तीन आएगा, साइन एक्स का आप करेंगे तो माइनस का कॉस एक्स होगा, माइनस है। साइन थ्री एक्स का आप करेंगे तो माइनस का कॉस थ्री एक्स, माइनस का कॉस थ्री एक्स होगा, अपॉन में एक्स के साथ तीन का गुणा हो रहा ना तो बटे तीन हो जाएगा, प्लस सी हो जाएगा। तो यहां से आप कह रहे हैं चार तीन बट्टे चार हो जाएगा, माइनस का तीन बट्टे चार कॉस एक्स और चार का गुणा होगा, ये हो जाएगा माइनस माइनस प्लस एक बटे चार तीन बारह cos three x plus c करके, ठीक है। इसको आप ऐसे भी ले सकते हैं, एक बटे बारह कॉस थ्री एक्स माइनस का three upon four cos x plus का सी करके ये अपना आंसर आ जाएगा, ठीक है। इस तरीके से क्वेश्चन नंबर छह हो गया, बढ़िया तरीके से देख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर छह के बाद क्वेश्चन नंबर सात देखेंगे, साइन इनवर्स कॉस एक्स। तो अगर आपने चैप्टर नंबर दो देखा है, पढ़ा है, सीखा है, समझा है, जाना है, पहचाना है, तो आपको ये पता होगा अगर इनवर्स है तो अंदर भी हमारा वही होना चाहिए, है ना। जैसे साइन इनवर्स दिया तो अंदर अगर साइन है तभी मामला बनेगा, लेकिन यहां पर साइन नहीं है, कॉस है, तो फिर अगर ये है तो फिर क्या करोगे आप, आपको ये पता है अच्छी तरीके से कॉस थीटा बराबर हम कहते हैं कि साइन नब्बे माइनस थीटा। अरे भाई बात क्लियर है ना? हाँ, ये चीज कक्षा ग्यारह में आप चैप्टर नंबर तीन में पढ़ते हैं कि साइन नब्बे माइनस थीटा क्या होता है, प्रथम चतुर्थांश में होता है, नब्बे डिग्री में चेंज करते हैं, प्रथम चतुर्थांश में सब कुछ प्लस में होता है, तो साइन जो है वो कॉस में कन्वर्ट हो जाता है, ये सब आप सीखते हैं। तो साइन नब्बे माइनस थीटा कॉस थीटा होता है, तो कॉस थीटा की जगह पर आप ये सीधा सीधा रख सकते हैं, रख देंगे। यहां पर आप कह रहे हैं कि भैया मेरे साइन इनवर्स, अच्छा कॉस की जगह आप क्या लिखेंगे, कॉस की जगह आप लिख रहे हैं साइन नब्बे माइनस थीटा, यानी कि Pi by two minus x, अरे पाई बाई टू नब्बे डिग्री है ना, हाँ, साइन इनवर्स से साइन हट जाएगा, तो आप कहेंगे simply pi by two minus x d x. अच्छा क्या है, पाई बाई टू अचर पद है, जब अचर पद का आप समाकलन करेंगे तो एक एक्स भी आएगा, कैसे आएगा समझना, ठीक है। इस पर वैसे मैंने पहले भी बात की है, लेकिन ध्यान रखिएगा ये हो जाएगा x dx। अभी मैंने क्या किया, समाकलन को दोनों में बांट दिया। अब यहां पर आप क्या कहेंगे, पाई बाई टू जो है कांस्टेंट है, बाहर निकलेगा तो एक बच जाएगा अंदर dx, minus का x की घात एक है तो आप कहेंगे x की घात one plus one upon one plus one plus c, ठीक है ना, घात एक है तो एक में एक जोड़ेंगे दो हो जाएगा। तो यहां से आप इतनी बात ध्यान रख सकते हैं क्या, कि यदि अचर पद का आप समाकलन कर रहे हैं तो अचर पद रहेगा और उसके साथ हम लोग x और ले लेंगे, ठीक है। तो यहां से आपका आंसर कितना आ जाएगा, pi by two x minus x square upon two plus c करके ये हमारा फाइनल आंसर यहाँ पर हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर सात हो गया। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर आठ की तरफ, साइन क्यूब एक्स इंटू का cos square x d x. 2019 में पूछा गया सवाल है, सिंपल सवाल है, देखिएगा करना क्या है। देखिए साइन क्यूब है तो साइन क्यूब को आप ऐसे लिख सकते हैं, साइन स्क्वायर थीटा इंटू का साइन स्क्वायर एक्स इंटू का साइन एक्स इंटू का cos square x d x. भाई क्यूब है तो स्क्वायर और सिंगल घात में बांट लिया हमने, sine square x into sine x into cos square x d x, इस तरीके से बांट लिया। अभी क्या करेंगे, प्रतिस्थापन करेंगे, तो किसका करेंगे, पहले आप यहां पर क्या कर रहे हैं सोचिएगा, पहले इस, इसको कर लेते हैं, साइन स्क्वायर एक्स को अगर हमने one minus cos square x कर लिया, ठीक है ना, तो यहां पर अब आप क्या कर लेंगे, यहां पर आप कह रहे हैं साइन स्क्वायर एक्स की जगह वन माइनस का कॉस स्क्वायर एक्स इंटू का साइन एक्स इंटू का cos square x d x. अब आप यहां पर ये सोच सकते हैं कि सर आपने साइन स्क्वायर एक्स को ठीक है वन माइनस कॉस स्क्वायर कर दिया, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन हम साइन स्क्वायर की जगह कॉस स्क्वायर को भी तो कर सकते हैं। अगर हम कॉस स्क्वायर एक्स को करते हैं, बात यहां पर समझने की है, मैंने पहले भी कहा था प्रतिस्थापन करने के लिए ये सोचा करो कि इसका हम प्रतिस्थापन सही से कर सकते हैं, ठीक है ना। अगर हमने कॉस स्क्वायर एक्स का किया one minus sine square x, तो देखो यहाँ साइन स्क्वायर एक्स है, यहाँ साइन एक्स है, यहाँ पर one minus sine square x है, तो सब जगह साइन साइन हो गया कि नहीं हो गया, सब जगह साइन साइन हो गया। फिर आप साइन को मानोगे, साइन को अगर आपने टी माना और अवकलन किया तो कॉस हो जाए हो जाएगा, लेकिन क्या फिर कहीं पर कॉस रहेगा? मेरी बात समझ में आई आपको? देखिए साइन स्क्वायर एक्स को हम one minus cos square x कर सकते हैं, लेकिन आपका यहाँ क्वेश्चन ये बनेगा कि कॉस स्क्वायर एक्स को हम one minus sine square x भी तो कर सकते हैं, तो ऐसा क्यों नहीं किया? ऐसा इसीलिए नहीं किया क्योंकि यहाँ साइन मिल जाएगा, यहाँ साइन मिल जाएगा और इस चीज की जगह यहाँ पर भी साइन हो जाएगा।
फिर आप कुछ अच्छे से मान नहीं पाओगे, ठीक है। तो हमने क्या किया, साइन स्क्वायर एक्स को यहाँ one minus cos square x कर दिया, तो हमारे पास ये सिस्टम हो गया। अब यहाँ पर दो चीजें, एक है कॉस एक है साइन। तो अब हम किसको माने, तो देखो अगर हमने साइन को माना, हमारे पास जो सिंपल साइन दिया साइन को मानेंगे, तो अगर आपने साइन को मान लिया तो अवकलन करने के बाद हमें क्या मिलेगा, कॉस मिलेगा। लेकिन देखो कॉस यहाँ पर भी है, कॉस यहाँ पर भी है, तो टू मैनिंग कॉस है ना, कॉस आपके बहुत ज्यादा है, तो साइन को नहीं मानेंगे, किसको मानेंगे, कॉस को मानेंगे। ये पूरा चीज आपके दिमाग में अच्छी तरीके से सेट होना चाहिए कि किसको मानना है, कहां से मानना है और किस तरीके से माने, ताकि आपका चीज सही से बैठ जाए, ठीक है ना, और गड़बड़ ना हो। तो इतनी बात आपको समझ में आनी चाहिए कि हम लोग सवाल को किस तरीके से कर रहे हैं और इस सवाल की जो अप्रोच है वो किस तरीके से होनी चाहिए, सवाल किस तरीके से जाना चाहिए, इतना आपको क्लियर होना चाहिए। साइन को नहीं मानेंगे, साइन को मानोगे तो यहाँ पर कॉस बहुत ज्यादा है, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। कॉस को मानेंगे, एक साइन है, एक साइन आपका dx के साथ चला जाएगा, ठीक है। तो यहां पर आप सिंपली कहेंगे माना कॉस x बराबर t। अच्छा अवकलन कीजिए, कॉस x का अवकलन माइनस का sin x dx बराबर dt। अब देखिए हमारे पास sin x है dx है, ठीक है ना, माइनस नहीं, माइनस को उस तरफ पक्षांतर करते हैं, sin x dx बराबर माइनस का dt, ये आप ले रहे हैं, ठीक है ना। हाँ, अब यहाँ रिप्लेस मार रहे हैं आप, integration of one minus cos की जगह t, वन माइनस का टी स्क्वायर हो जाएगा, sin x dx हो रहा माइनस का dt, cos square x तो ये हो रहा हमारे पास टी स्क्वायर एंड माइनस का dt, इतना हो रहा कि नहीं, माइनस टी स्क्वायर का, इस माइनस को इसके साथ ले लीजिए है, और माइनस टी स्क्वायर का अंदर गुणा करा दीजिए। तो आप यहाँ पर सिंपली कहेंगे इंटीग्रेशन ऑफ माइनस का t square minus minus plus t की पावर फोर और dt। तो ये बात क्लियर है। इस माइनस को टी स्क्वायर के साथ लिया, इस माइनस को टी स्क्वायर के साथ लिया और अंदर गुणा करा दिया, तो माइनस टी स्क्वायर फिर माइनस माइनस यहाँ प्लस हो जाएगा और टी की घात चार आ जाएगी। सिंपल बात है ना। हाँ, अब इसका आप आसानी से कर पाओगे समाकलन, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पर, है ना। चलिए देखिए करेंगे, यहाँ पर क्या हो जाएगा, अगर हम इसका करते हैं माइनस टी स्क्वायर का, तो माइनस का टी की घात तीन बटे तीन प्लस का टी की घात चार है तो आप कहेंगे टी की घात पांच बटे पांच, एक अचर पद सी ले लेंगे और टी के स्थान पे आएगा कॉस एक्स। तो यहाँ पर आप कह सकते हैं माइनस का one upon three cos cube x plus one upon five cos की पावर फाइव एक्स प्लस का सी। प्लस वाले को चाहो तो आगे ले लो, वन अपॉन फाइव कॉस की पावर फाइव एक्स माइनस का वन अपॉन थ्री कॉस की पावर थ्री एक्स प्लस का सी, और ये हमारा टोटल फाइनल आंसर है। देख लीजिए बढ़िया तरीके से शानदार वाला, ठीक है ना। तो ये क्वेश्चन नंबर आठ हो गया। आगे बढ़े क्वेश्चन नंबर नौ की तरफ, जो कि आपको दे रखा है sine two x into cos three x d x, और उन्नीस का सवाल ये भी है। और आप अच्छे से जानेंगे ये सवाल भाई लगाना है किस तरीके से, इंपॉर्टेंट सवाल है ये वाला, ठीक है। तो यहाँ पर आपने कक्षा ग्यारह में चार तरीके के फॉर्मूले पढ़े हैं, two sine A into cos B, two cos A into sine B, two cos A into cos B and two sine A into sine B वाले, ये फॉर्मूले पढ़े हैं, ठीक है। इनको मैं याद कर रखने की आपको ट्रिक भी बता देता हूँ। ये चार फॉर्मूले आप याद रखिएगा कि two sine A into cos B बराबर ये होता है two sine A into cos B, क्या होता है भाई, ये होता है हमारे पास sine A plus B plus sine A minus B, ये होता है। इसके बाद आता हमारे पास two cos A, two cos A into sine B, ठीक है ना, two cos A into sine B, तो ये फॉर्मूला होता है हमारे पास क्या करके sine A plus B, sine A plus B minus का साइन ए माइनस बी, ठीक है। देखिए अगर दोनों चीजें अलग अलग है, मैं आपको याद करने का तरीका बता रहा हूँ, साइन है कॉस है, कॉस है साइन है, ठीक है। अगर इस तरीके से है तो आप साइन साइन में लेते हो, किसमें लेते हो, साइन साइन में लेते हो, याद याद रखना। अगर इस तरीके से है तो आप क्या करते हो, साइन साइन में लेते हो। लेकिन अगर एक जैसी चीजें हैं, जैसे two sine A sine B हो जाए या two cos A cos B हो जाए, अगर एक जैसी चीजें हैं तो फिर हम कॉस में लेते हैं, बात समझिएगा। अगर है two cos A cos B तो ये हमारे पास बनता है cos A plus B plus cos A minus B, और वहीं अगर है two sine A sine B करके, तो यहां पर आप ध्यान रखिए, देखिए मैं आपको क्या बता रहा हूं, अगर अलग अलग है sine A cos B cos A sine B, अगर अलग अलग है तो साइन में फॉर्मूला बनेगा। अगर एक जैसा जैसे cos A cos B sine A sine B, तो कॉस में फॉर्मूला बनेगा। लेकिन यहां थोड़ा ध्यान रखिएगा, ये साइन ए साइन बी का फॉर्मूला आप बनाते हैं cos A minus B minus का कॉस ए प्लस बी, इस तरीके से, ठीक है। हाँ, तो two sine A sine B cos A minus B minus का कॉस ए प्लस बी, ये हमारे पास चार फॉर्मूले होते हैं जिनको आप बढ़िया तरीके से ध्यान रखेंगे, अच्छे प्रकार से बढ़िया सा दिल बना लो, कोई दिक्कत नहीं है, इनको बेहतरीन तरीके से याद रख लो, फूल पत्ती बना लो, सब कुछ बनाना है वो सब बना लो, ठीक है, लेकिन याद रखो, ठीक है, सजा लो, जो करना है वो कर लो, लेकिन याद रखो ये चार फॉर्मूले होते हैं अपने पास, two sine A cos B, two cos A sine B. अगर अलग अलग चीजें हैं तो साइन के लिए फॉर्मूला बनेगा, और अगर एक जैसी चीजें हैं तो कॉस के लिए फॉर्मूला बनता है। Cos A cos B cos A plus B plus cos A minus B होता है, sine A sine B cos A minus B minus का कॉस ए प्लस बी होता है। आप में से काफी स्टूडेंट इस चीज को अलग तरीके से ही पढ़ते हैं, अगर यहाँ माइनस ले लें तो ये चीज आगे पीछे हो जाएगी, ठीक है, तो यहाँ पर घबराने की जरूरत नहीं है कि सर ऐसा नहीं होता, वैसा फॉर्मूला, वैसा नहीं होता, ऐसा फॉर्मूला, तो इसमें मत घबराना। अगर आप पूरे में माइनस का गुणा कर दोगे तो चीज बदल जाएगी, ठीक है। तो बस अब आपको ये ध्यान रखना है कि हमको कौन सा फॉर्मूला इस्तेमाल कर लेना है ना। हाँ, बस ये बेहतरीन तरीके से याद रखिए कौन सा फॉर्मूला आप यहाँ पर इस्तेमाल करने वाले हैं। टू, ये आपको दे दिया sine two x into cos three x. देखिए यहाँ पर ये टू नहीं दिए रहेंगे, ठीक है ना, ये जो टू है होते हैं ना, ये टू नहीं होते। अब ये टू नहीं होते तो फिर क्या होगा, ये टू का भाग कर दिया करेंगे हम लोग, ठीक है।
टू का बढ़िया तरीके से आप भाग कर दिया करिए। देखिए हमारे पास ये बनेगा साइन ए इंटू का कॉस बी बराबर one upon two and one upon two and sine A plus B plus sine A minus B, ये बनेगा। ठीक है भैया मेरे, क्लियर बात है? चलिए देखिए, ठीक है, तो ये इतना सिस्टम अपना हो गया। आगे बढ़े अगर हम लोग सवाल की तरफ, तो सवाल आपको तो ये दिया sine two x into cos three x, तो ये अप्लाई कर देंगे यहाँ पर, तो आप कहेंगे वन अपॉन टू, ठीक है ना, और चाहो तो वन अपॉन टू बाहर डायरेक्ट निकाल लो, या फिर आप कह रहे हैं इंटीग्रेशन ऑफ, इंटीग्रेशन लिया sine two x cos three x के लिए ये लगा रहे हो, और वन अपॉन टू हुआ, और अंदर बनेगा हमारे पास साइन ए प्लस बी, यानी कि देखिए ए प्लस बी करना है, डायरेक्ट जोड़ो two x plus three x five x कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, या फिर आप ऐसे कर लो। मेरी बात समझ में आई? चाहो तो डायरेक्ट कर लो, चाहो तो आप आ, ऐसे कर लो, ठीक है, टू एक्स माइनस का थ्री एक्स इस तरीके से, है ना, या फिर आप डायरेक्ट ये लाइन नहीं लिखना है तो आप फाइव एक्स और माइनस एक्स डायरेक्ट भी कर सकते हो, ठीक है। अच्छा, वन अपॉइंट टू बाहर आएगा इंटीग्रेशन, यहाँ पर आप लेंगे साइन का फाइव एक्स, ये हो जाएगा प्लस में साइन का minus x and d x हो जाएगा। तो यहाँ से आप कह रहे हैं one upon two integration of sine five x, अच्छा साइन के अंदर माइनस है तो ये जो माइनस होता है वो बाहर निकल आता है, याद रखिएगा, तो माइनस का sine x and d x हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर आप कह रहे हैं वन अपॉन टू और साइन फाइव एक्स का अगर आप समाकलन कर रहे हैं तो आप कह रहे हैं माइनस का कॉस फाइव एक्स अपॉन में फाइव इस तरीके से, माइनस साइन एक्स का करेंगे तो माइनस का कॉस एक्स प्लस का सी, ठीक है। तो यहाँ से आप डायरेक्ट आंसर कितना बताएंगे, देखिए माइनस माइनस प्लस कर लीजिए, तो ये माइनस माइनस प्लस किया तो कॉस एक्स आपने आगे ले लिया, कॉस एक्स आगे ले लिया, ठीक है। ये आपके पास माइनस है एक बटे दो और पांच दस हो जाएगा ये आपका, ठीक है। तो माइनस का one upon ten cos five x plus का सी करके ये हमारे पास परफेक्ट आंसर हो रहा, ठीक है ना। देख लीजिए बढ़िया तरीके से, कोई दिक्कत नहीं है। माइनस माइनस प्लस ले लिया, वो वाला माइनस था तो एक बट्टे दो और पांच हो गया, एक बट्टे दस ये हो गया आपका, कॉस फाइव एक्स हो गया, अचर पास सी हो गया। तो इस तरीके से हमने बता दिया, ठीक है, कोई भी दिक्कत नहीं है किसी भी तरीके से, सवाल बढ़िया था। इस तरीके के आगे कई सवाल आएंगे जिनको आप अच्छे से कर पाएंगे, ठीक है ना। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नौ, क्वेश्चन नंबर दस, ई की power three minus five x d x, दो हजार ग्यारह का सवाल है। चलिए सिंपल सवाल है, अगर मैं बात करूं प्रतिस्थापन से जाना चाहो प्रतिस्थापन से चले जाओ, मेरे हिसाब से तो डायरेक्ट जाओ। ई की पावर एक्स का ई की पावर एक्स होता है तो आप कहेंगे ई की पावर थ्री माइनस का फाइव एक्स। मैंने आपको क्या याद दिलाया, मैंने आपको ये समझाया है कि x के साथ अगर किसी भी चीज का गुणा है तो वो बटे में जाएगी, यानी x के साथ किस चीज का गुणा है, माइनस पांच का। अब x के साथ माइनस पांच का गुणा है तो बटे में माइनस पांच ले लोगे और प्लस सी कर दोगे। तो यहाँ पर आप सिंपली कह देंगे माइनस का वन अपॉन फाइव ई की पावर थ्री माइनस का फाइव एक्स और प्लस का सी, ये हो जाएगा फाइनल आंसर, ठीक है ना। और आप जानते हैं अगर आपको प्रतिस्थापन से करना है तो फिर उस केस में आप क्या करेंगे, प्रतिस्थापन करने के लिए कि अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पर आप कहते हैं सेकंड मेथड, ठीक है ना। सेकंड मेथड क्या है, प्रतिस्थापन से थोड़ा लॉन्ग वाला मेथड। उस केस में आप क्या करेंगे, ये जो आपको दिया है थ्री माइनस का फाइव एक्स, फिर हम लोग इसको मानते हैं, हमारे पास सवाल है e की पावर थ्री माइनस का फाइव एक्स डी एक्स, ये सवाल है, ठीक है। अब फिर क्या करेंगे आप, मानेंगे, माना थ्री माइनस का फाइव एक्स बराबर टी, ठीक है, माना थ्री माइनस फाइव एक्स बराबर टी। अब यहां पर अवकलन करोगे, तीन का जीरो माइनस पांच बाहर एक्स का डी एक्स बराबर डी टी। तो यहां से आप कह सकते हैं हमको चाहिए अकेला डी एक्स, तो माइनस पांच का भाग करोगे तो हम कहेंगे डी एक्स बराबर डी टी बटे माइनस का पांच, ये बोलेंगे, अच्छी बात है। इसके बाद क्या करोगे, इसके बाद रिप्लेस करोगे, e की power three minus five x की जगह टी हो जाएगा, e की पावर t और dx की जगह आएगा dt बटे माइनस पांच। तो यहां से आप कहोगे इंटीग्रेशन ऑफ e की power t into D T बटे माइनस पांच, यहाँ माइनस एक बटे पांच बाहर आया, e की पावर t का e की पावर t हो जाएगा और प्लस c करोगे तो ये आप कहोगे minus one upon five e, t की जगह क्या रखना है हमको, थ्री माइनस फाइव एक्स, ठीक है। तो आप कहेंगे थ्री माइनस का फाइव एक्स प्लस सी और ये आंसर। अब आप में से काफी स्टूडेंट ये सोचेंगे सर जब आप डायरेक्ट सिखा रहे हैं तो फिर इस तरीके से प्रतिस्थापन से क्यों सीखे हम। तो भैया मेरे प्यारो यारो दुलारो, एक बात अच्छे से याद रखना, पहली बात तो हमको जितने अच्छी तरीके से मेथड तैयार होंगे डीपली वो बहुत अच्छी बात होती है। दूसरी बात ये याद रखिए कि मान लीजिए अगर ये एक नंबर का सवाल आ जाता है तो दो लाइन में सवाल करने से बेहतर है कि इस तरीके के सवालों को आप प्रतिस्थापन से करके आइए, जहां पर वो बेहतर तरीके से दिखेगा और जहां पर टीचर को एक नंबर देने में आसानी लगेगी, ठीक है। हाँ, मेरे कहने का मतलब आप समझ गए। जहां पर जो सवाल बड़ा होगा, मान लीजिए आठ नंबर या पांच नंबर का सवाल है, वहां पर ये छोटी छोटी चीजें करने से बचिए क्योंकि वहां पर आपको जल्दी करना होगा। लेकिन जहां पर एक नंबर या दो नंबर का सवाल है वहां पर अगर आप ये डिटेलिंग करके आ जाते हैं, डिटेल में बता देते हैं, तो वहां पर आपके लिए अच्छा चीज सही रहता है, ठीक है, क्योंकि नंबर देने में भी आपको सही लगेगा। समझ गए बात? तो ये सवाल के नेचर पर डिपेंड करेगा, सवाल के नंबर पर डिपेंड करेगा। चाहो तो डायरेक्ट जाओ, चाहो तो इस तरीके से करो, लेकिन मेरा कहने का मतलब मान लीजिए अगर एक सवाल एक नंबर का होता, ठीक है ना, तो मैं आपको ये सलाह दूंगा कि आप इस तरीके से जाते, क्लियर बात है। इसलिए आप ये मेथड भी सीखिए अच्छी तरीके से, ठीक है। डायरेक्ट तो आपको पता होना ही चाहिए कि डायरेक्ट आपका क्या है, ई की पावर x का ई की पावर x, अगर x के साथ माइनस पांच का गुणा है तो माइनस पांच नीचे आएगा और आंसर हो जाएगा, सिंपल। आगे बढ़े क्वेश्चन नंबर ग्यारह की तरफ। अब ये बहुत आसान सवाल है, दो हज़ार नौ का सवाल है। भाई करना क्या है, अगर मैं बात करूं तो आपको पता है cos टू थीटा बराबर two sine square theta minus one. तो यहां से आप सिंपली साइन स्क्वायर की वैल्यू निकाल पाएंगे। साइन स्क्वायर थीटा बराबर कितना होगा, जो माइनस एक है वो पक्षांतर होगा, तो आप कहेंगे cos two theta plus one और दो का गुणा है तो भाग दो का हो जाएगा, ठीक है। इस चीज का हम लोग इस्तेमाल करने वाले हैं, है ना। हाँ, ये फॉर्मूला आप अप्लाई करेंगे यहाँ पर, तो यहाँ आप कह देंगे integration of cos two x plus one upon में टू इतना एंड डी एक्स। अच्छा, वन अपॉन टू बाहर निकाल रहे हैं, इंटीग्रेशन ले रहे हैं cos two x plus one and d x करके, ठीक है। और यहाँ पर आप क्या कहेंगे one upon two cos two x का हो जाएगा हमारे पास simply sine two x upon में टू और प्लस एक का हो जाएगा हमारे पास x और अचर पद c। तो यहां से आप फाइनल आंसर कह देंगे one upon four sine two x plus one upon two x plus c करके ये आंसर हो गया। बताइए क्या दिक्कत है, चार लाइन का सवाल है कि नहीं, बढ़िया तरीके से आगे बढ़े। क्वेश्चन नंबर बारह देखें, sine square x into cos square x d x दो हजार नौ का सवाल है। करना क्या है वो समझते हैं, ठीक है ना। Sine square x into cos square x है, तो देखिएगा यहां पर आप सिंपली इसको ऐसे लिख सकते हैं कि नहीं, साइन एक्स इंटू के कॉस एक्स का होल स्क्वायर ऐसे ले सकते हैं भाई, स्क्वायर स्क्वायर दोनों चढ़ा तो होल स्क्वायर सिंपली ले लीजिए। अब देखो कोशिश करिए फॉर्मूला किसका जा रहा है, sine x into cos x. तो अगर हम लोग दो का ऊपर नीचे गुणा करा लें, अगर इस तरीके से ले लें टू साइन एक्स इंटू का कॉस एक्स अपॉन में टू, तो ये ऊपर वाला सिस्टम फॉर्मूले में कन्वर्ट हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा। तो यहाँ पर आप कह सकते हैं ये तो हो गया हमारे पास sine two x upon two का whole square and d x. अब इसको आप क्या बोल सकते हैं, पहली बात तो ये, ये हो जाएगा हमारे पास sine square two x upon नीचे दो का हो जाएगा चार एंड डी एक्स। वही बात आ गई, देखो साइन स्क्वायर, इसे अभी आपने सवाल लगाया था ना, देखो क्या साइन स्क्वायर के लिए, साइन स्क्वायर थीटा के लिए लगाया था कि नहीं लगाया था, बिल्कुल लगाया था। तो यही चीज तो आ गई साइन स्क्वायर करके, तो साइन स्क्वायर करके आ गए, लेकिन यहाँ ध्यान दो टू एक्स दिया। अब टू एक्स दिया तो कैसे बनेगी बात, देखिए कॉस टू थीटा बराबर होता है हमारे पास two sine square theta minus one, ये होता है। तो यहां से अगर आपने निकाला साइन स्क्वायर थीटा, तो अगर साइन स्क्वायर थीटा निकाला तो आप कहेंगे cos two theta plus one upon में टू, ये बोलते हैं। लेकिन यहां आप देख रहे हैं साइन स्क्वायर टू एक्स, अब साइन स्क्वायर टू एक्स देख रहे हैं तो यहां पर थीटा की जगह पर थीटा के साथ दो है, तो आप कहेंगे यहां पर हम ले लेते हैं साइन स्क्वायर टू थीटा, ठीक है ना।
थीटा के साथ हमने और क्या ले लिया, दो ले लिया। क्यों लिया, क्योंकि यहाँ पर आप टू एक्स देख रहे हैं, यहाँ टू एक्स देख रहे हैं, तो वहां पर हमने क्या ले लिया, टू थीटा ले लिया, ठीक है। अब क्या कीजिए, अगर यहाँ टू थीटा ले रहे हैं तो इसके साथ भी एक दो का गुणा होगा, भाई बात क्लियर है। तो उस स्थिति में हम लोग क्या लेंगे, कॉस, और यहाँ पर दो का गुणा कर देंगे इस जगह, है ना, दो का गुणा करने पर ही हो जाएगा हमारे पास फोर थीटा, ठीक है, four theta plus one upon में टू। भाई बात समझ गए, साइन स्क्वायर टू थीटा के स्थान पे आ जाएगा cos four theta plus one upon two, और इस चीज का हम लोग इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है ना, ये बात समझ गए। देखिए कोई दिक्कत नहीं है, साइन स्क्वायर थीटा ये होता है, अच्छी बात है, लेकिन हमारे पास है साइन स्क्वायर टू एक्स, यानी हमको चाहिए साइन स्क्वायर टू थीटा, तो थीटा के साथ हमको क्या लेना है, यहाँ दो लेंगे, अब यहाँ दो लेंगे तो यहाँ पर भी एक दो आएगा, ठीक है, तो यहाँ तो हो जाएगा दो दूनी चार करके, और ये हो जाएगा टू थीटा। अब ये वैल्यू रख दोगे आप, तो यहाँ पर आप सिंपली कह रहे हैं इंटीग्रेशन ऑफ एक बटे चार को बाहर निकाल लो, एक बटे चार बाहर निकाला, साइन स्क्वायर टू थीटा जो है हमारे पास वो है cos four four x, cos four x plus one upon में टू, है ना। साइन स्क्वायर टू थीटा की जगह cos four x plus one upon two आएगा इस तरीके से। एक बटे चार को हम बाहर निकाल लेते हैं एंड ये डी एक्स हो जाएगा, दो हो जाएगा एक बटे आठ कॉस फोर एक्स का, और एक का आप समाकलन कर पाओगे आसानी से, ठीक है। तो कितना मिल जाएगा वन अपॉन, देखिए चार दूनी आठ कर रहे हैं, ठीक है, अंदर क्या बच जाएगा कॉस फोर एक्स का, तो आप सिंपली कह देंगे कि ये हो जाएगा कॉस फोर एक्स का साइन फोर एक्स अपॉन फोर, ठीक है, कॉस फोर एक्स का साइन फोर एक्स अपॉन फोर, और एक का हो जाएगा हमारे पास एक्स, ठीक है, एक का हो जाएगा एक्स प्लस का सी। तो अब ये कितना हो जाएगा आठ चौको बत्तीस, one upon thirty two sine four x plus में one upon eight x plus में सी करके फाइनल आंसर हो गया, ठीक है ना। बढ़िया सवाल था, देख लीजिए अच्छी तरीके से। ओके, कोई दिक्कत नहीं है, कोई समस्या नहीं है। आगे बढ़ चलते हैं क्वेश्चन नंबर बारह, क्वेश्चन नंबर आपका ये तेरह, कॉस क्यूब एक्स dx, दो हजार और अठारह में पूछा गया सवाल। देखिए सवाल रिपीट करते हैं, मैं आपको बार बार कहता हूँ, दो हजार में पूछा गया था, अठारह साल बाद फिर पूछ दिया गया सवाल, ठीक है। तो इस तरीके से, लेकिन सवाल बहुत आसान है, कॉस क्यूब एक्स सवाल बहुत आसान है, लेकिन सवाल उनको आसान लगेगा जिनको ये फॉर्मूला तैयार है, है ना। हाँ, कॉस थ्री थीटा का फॉर्मूला, कॉस थ्री थीटा का formula four cos cube theta minus का थ्री कॉस थीटा, क्लियर बात है बढ़िया तरीके से, ठीक है। ये फॉर्मूला कॉस थ्री थीटा के लिए four cos cube theta minus का three cos theta, sine three theta के लिए थ्री साइन थीटा माइनस का फोर कॉस माइनस का फोर साइन क्यूब थीटा। तो ये फॉर्मूले आपको बढ़िया तरीके से ध्यान रहने चाहिए, ठीक है ना। जैसे साइन थ्री थीटा की अगर मैं बात करता हूँ, साइन थ्री थीटा कितना होता है, ये होता है हमारे पास थ्री साइन थीटा माइनस का फोर साइन क्यूब थीटा, ये होता है हमारे पास, ठीक है। तो इनको याद रखिए, कक्षा ग्यारह में ये सारी चीजें आप सीखते हैं। Sine three theta, three sine theta minus का four sine cube theta, cos three theta four, बस ये आगे पीछे हो जाता है, देखिए सिस्टम है ना, फोर कॉस क्यूब थीटा माइनस का थ्री कॉस थीटा। तो यहाँ से आप आसानी से अगर निकालें कॉस क्यूब थीटा की वैल्यू, तो ये माइनस में ये आपका क्या होगा, फोर कॉस क्यूब निकालना, ये इस तरफ जाएगा, ये इस तरफ आएगा, ठीक है ना। इसका हम लोग फोर कॉस क्यूब चाहिए, तो ये चीज पक्षांतर हो जाएगी, माइनस का प्लस हो जाएगा, तो आप कहेंगे कॉस थ्री थीटा प्लस का थ्री कॉस थीटा, और ये चार का है गुणा, तो आप कर देंगे भाग, ठीक है। इस चीज का इस्तेमाल कर रहे हैं आप, ये सिस्टम आपका कॉस क्यूब थीटा की जगह cos three theta plus three cos theta upon में फोर। तो ये जो दो फॉर्मूले हैं ना आपके भैया मेरे प्यारो, ये देखने के लिए नहीं है, इनको याद रखना है, ठीक है, और कोई कठिन चीज नहीं है, क्लियर बात है। तो यहाँ पर अप्लाई कर दोगे आप integration of cos three x plus three cos x upon में फोर, ये बन जाएगा, ठीक है भाई, डी एक्स। एक बटे चार को आप बाहर निकालेंगे और आप समाकलन कर दीजिए कॉस तीन एक्स का, तो आप कहेंगे साइन तीन एक्स बटे तीन प्लस का तीन बाहर रहेगा, कॉस का होता है साइन एक्स और एक अचर पद सी, एक बटे चार का गुणा करो तो एक बटे बारह साइन थ्री एक्स प्लस में तीन बटे चार साइन एक्स प्लस में सी करके ये आंसर हो गया। और एक चीज का और ध्यान रखना है आपको, जब भी बोर्ड एग्जाम में आप सवाल ववाल लगाएं तो कोई भी अगर चीज हो, जैसे कि इस फॉर्मूले की बात करें तो साइड में या वहीं उसी जगह पर आप फॉर्मूला जरूर लिख के आया करें, ठीक है ना, कि किस चीज से आप ये सब कर रहे हैं। फॉर्मूला आप बताएंगे बहुत सही रहेगा कि भाई हमको पता है, टीचर क्या जानना चाहता है कि साल भर आपने क्या पढ़ा है ना, यही तो जानना चाहता है। तो इसीलिए क्या किया करिए कि जो भी चीज हुआ करे उस चीज का फॉर्मूला जरूर लिख के आएगा। तेरह चौदह number sine x into sine three x. अब ये तो वही बात हो गई फॉर्मूले वाली कि जो मैंने आपको चार फॉर्मूले बताए थे उन्हीं में से ये बनना है। मैंने आपको बताया था अगर दोनों अलग अलग है तो साइन के लिए फॉर्मूला बनेगा, जैसे कि अगर साइन ए कॉस बी है और कॉस ए साइन बी, तो दोनों जगह पर आपका साइन आएगा। लेकिन अगर एक जैसी है, जैसे कॉस ए कॉस बी या साइन ए साइन बी है, तो फिर आपका कॉस के लिए फॉर्मूला बनता है। तो ये आपका फॉर्मूला किसमें आएगा, टू साइन ए इंटू का साइन बी के लिए, two sine A into sine B का फॉर्मूला मैंने आपको लिखवाया था कि थोड़ा सा आगे पीछे होता है, cos A minus B minus का कॉस ए प्लस बी, ये फॉर्मूला होता है, ठीक है ना। तो इस चीज का आप इस्तेमाल करने वाले हैं। और यहाँ पर आप सिंपली कह देंगे कि भैया ये दो जो देख रहे हैं, दो का आप भाग कर लेंगे, तो आप कह देंगे यहाँ पर अगर दो का भाग कर रहे हैं तो आप कह रहे हैं कि साइन ए इंटू का साइन बी बराबर sine A into sine B बराबर one upon two and cos A minus b minus का कॉस ए प्लस बी करके ये आपका फॉर्मूला हो गया। अब बस आपको ये उस फॉर्मूले की मदद से यहाँ पर अप्लाई कर देना है, तो यहाँ से आपका सिंपली कितना निकल के आ जाएगा, अगर मैं बात करूँ तो integration of sine x into sine three x है, तो यहाँ पर आप रखेंगे one upon two cos A minus B, यानी कि कॉस एक्स माइनस का थ्री एक्स माइनस का कॉस एक्स प्लस का थ्री एक्स, इतना हो जाएगा एंड डी एक्स, ठीक है। तो कितना आ जाएगा ये वन अपॉन टू बाहर निकालेंगे इंटीग्रेशन, ये आप कह रहे हैं कॉस माइनस का टू एक्स माइनस का कॉस फोर एक्स ये कह रहे हैं एंड डी एक्स। अच्छा ये हो गया one upon two integration, cos के अंदर अगर माइनस है, कॉस के अंदर अगर माइनस है तो वो माइनस बाहर निकलेगा और प्लस हो जाएगा, यानी कॉस टू एक्स हो जाएगा माइनस का कॉस फोर एक्स कह रहे हैं और ये डी एक्स। अब आप यहाँ पर आसानी से कर पाएंगे one upon two cos two x का हो जाएगा हमारे पास simply sine two x, x के साथ दो का गुणा है तो बटे दो, माइनस का कॉस फोर एक्स का हो जाएगा हमारे पास साइन फोर एक्स, चार का गुणा है तो बटे चार और प्लस सी कर देंगे, ठीक है। तो इतना हो जाएगा। अब एक बटे दो का अंदर गुणा करा लो तो ये हमारे पास फाइनल आंसर कितना हो जाएगा, अगर मैं बात करता हूँ तो ये हो जाएगा हमारे पास वन अपॉन फोर, ठीक है ना, एक बटे चार साइन टू एक्स, ठीक है, तो ये हो जाएगा साइन टू एक्स, एक बटे चार साइन टू एक्स माइनस का एक बटे आठ हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है, माइनस का one upon eight and sine का फोर एक्स प्लस का सी करके ये अपना आंसर हो रहा है। देख लो फटाफट से, बेहतरीन तरीके से देख लो, ठीक है ना, ये अपना हो गया मैटर, ठीक है, कोई ज्यादा कठिन चीज नहीं। वो चार फॉर्मूले याद रखिएगा, चार फॉर्मूले बड़ी तरीके से ध्यान रखिएगा, इस तरीके से आ जाएगा, ठीक है। चौदह और अब है सवाल नंबर पंद्रह, साइन थ्री एक्स इंटू का sine five x d x. सवाल में ये फॉर्मूला आपका वही जा रहा है कि sine A into sine B बराबर one upon two and cos A minus B minus का कॉस ए प्लस बी, ठीक है। दो हज़ार तेरह और सोलह में पूछा गया सवाल है। बस मेन बात यह है कि आप वो चार फॉर्मूले बढ़िया तरीके से याद रखिएगा, शानदार तरीके से। और मैं वही चीज कहता हूं कि जब भी कोई चीज ऐसी देखो ना कि आपको भूल रही हो तो डायरी बनाओ यार, ठीक है। मैं फॉर्मूले की डायरी बनाने के लिए आप लोगों से कितनी बार कह चुका हूं, डायरी बनाओ। और ऐसा नहीं कि एक मैं क्या करूंगा जब एग्जाम आएगा मैं तब इकट्ठी एक डायरी बना लूंगा, नहीं, ऐसा नहीं करो। टाइम टू टाइम रेगुलर काम करते जाओ, ठीक है ना, रेगुलर, इस बात को ध्यान रखो कि अगर आप रेगुलर काम करते जाएंगे, रेगुलर प्रैक्टिस करते जाएंगे तो कोई दिक्कत आएगी ही नहीं कभी। हम मैं आपको बता रहा हूं इस तरीके से, ठीक है। हाँ भाई, यहां पर करेंगे अगर सिस्टम तो ये हो जाएगा हमारे पास integration of one upon two cos A minus B, यानी आप कह रहे हैं कॉस थ्री एक्स माइनस का फाइव एक्स माइनस का कॉस थ्री एक्स प्लस का फाइव एक्स, इस तरीके से एंड डी एक्स। अच्छी बात है। तो कितना होगा, वन अपॉइंट टू बाहर रहेगा, इंटीग्रेशन यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास cos minus two x minus का कॉस एट एक्स, ये मिल रहा है एंड डी एक्स। तो अब आप कहेंगे वन अपॉइंट टू और हमारे पास ये सिस्टम हो जाएगा इंटीग्रेशन। देखिए कॉस के अंदर माइनस है, प्लस हो जाता है, तो आप कह देंगे कॉस टू एक्स माइनस का cos eight x and d x, ऐसा हो जाएगा। हाँ अच्छा, इसका समाकलन कर लो तो वन अपॉइंट टू और कॉस का हो जाएगा हमारे पास sine two x upon two minus का sine eight x upon eight और प्लस का सी हो जाएगा। इतना हो गया। एक बटे दो का अंदर गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा हमारे पास one upon four, one upon four and sine two x, ठीक है। एक बटे दो का गुणा करेंगे तो one upon four sine two x minus का एक बटे सोलह है ना, माइनस का one upon sixteen sine eight x, sine eight x plus c करके ये अपना आंसर बैठ गया बढ़िया तरीके से, ठीक है। तो पंद्रहवा हो गया। आगे बढ़ चलते हैं अगले सवाल की तरफ, जो कि हमारा सोलहवां सवाल, और आपको दिया है कि साइन फोर एक्स अपॉन में sine x, sine four x upon में साइन एक्स, ठीक है। तो देखिएगा यहाँ पर क्या कर रहे हैं, integration of sine four x, तो इसको हम लिख सकते हैं sine two two x, sine two two x और अपॉन में साइन एक्स, ऐसे लिख सकते हैं कि नहीं, बिल्कुल लिख सकते हैं। यहाँ पर आप साइन टू थीटा का फॉर्मूला लगा दीजिए। साइन टू थीटा के लिए अगर आप फॉर्मूला लगाते हैं तो आप कहेंगे two sine two x into का कॉस टू एक्स, अरे इतना तो कह ही सकते हैं ना, अपॉन में साइन एक्स, ये सिस्टम हो गया अपने पास। अब आप यहाँ पर अच्छे से देख रहे हैं कि हमारे पास साइन टू एक्स फिर से है, साइन टू एक्स के लिए हम लोग फिर से फॉर्मूला लगा देंगे, तो आप कहेंगे टू और साइन टू एक्स के लिए टू साइन एक्स इंटू का कॉस एक्स इंटू का कॉस टू एक्स अपॉन में sine x and d x. अब यहाँ पर आप सिंपली क्या कर सकते हैं भाई, बहुत आसानी से साइन एक्स और ये साइन एक्स कैंसिल आउट कर देंगे, ठीक है। ये sine x sine x cancel out कर दिया। अब आप क्या कर रहे हैं, अब आप ये कर रहे हैं कि एक दो को तो बाहर निकाल लेंगे, ठीक है। एक दो को आपने बाहर निकाला, इंटीग्रेशन एक दो को आप लिख रहे हैं two cos x into two cos x into cos two x और डी एक्स। और अब आप यहाँ पर अच्छे से जानते हैं कि हमारे पास फॉर्मूला क्या बनने वाला है, तो आप कहेंगे टू कॉस ए इंटू का कॉस बी, जो कि होता है cos A plus B plus में कॉस ए माइनस का बी, ठीक है। तो ये फॉर्मूला होता है जिस चीज का आप इस्तेमाल कर रहे हो। मैंने आपको चारों फॉर्मूले लिखवाए थे। तो अब यहाँ पर टू है तो टू लिए रहे, two cos A into cos B, cos A plus B plus cos A minus B. तो बहुत आसानी से आप यहाँ पर कर पाएंगे, ठीक है। कॉस ए प्लस बी यानी एक्स और टू एक्स, चाहो तो डायरेक्ट जोड़ लेना, ये x और टू एक्स जुड़ के थ्री एक्स हो जाएगा और x minus two x करेंगे तो माइनस का x हो जाएगा। और ये दो बाहर रहेगा, ध्यान रखिएगा इस बात को, ठीक है? हाँ तो बहुत सही सवाल जा रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, दो बाहर रहेगा, इंटीग्रेशन ले रहे हैं, ये दो बाहर इंटीग्रेशन ले रहे हैं यहाँ पर आपको, और ये आपका cos a plus B कह रहे हैं, यानी कि cos a plus b x plus का टू एक्स प्लस का cos a minus यानी x minus का टू एक्स, इस तरीके से ले लीजिए, और ये हो रहा हमारे पास dx करके, ठीक है। चलिए तो ये कितना होगा, two integration cos three x plus का cos minus x. अब आपको पता है कि cos के अंदर अगर माइनस है तो वो प्लस का हो जाएगा, यानी two integration cos three x minus, ये माइनस का है प्लस का रहेगा cos x, ठीक है, अच्छी बात है, dx। तो यहाँ से कितना हो रहा है, टू cos थ्री एक्स का आप कह रहे हैं कि sin थ्री एक्स अपॉन में थ्री और प्लस कॉस एक्स का आप कह रहे हैं माइन प्लस का sin x और एक अचर पद c, बढ़िया तरीके से, ठीक है। दो का अंदर गुणा कर दीजिए, दो का अंदर गुणा करने पर ही हो जाएगा हमारे पास two upon three sine three x plus two sine x plus c करके ये अपना आंसर हो गया, ठीक है। देख लीजिए बढ़िया तरीके से। क्वेश्चन नंबर 16 हो गया है, अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 17 की तरफ फटाफट से, जो दिया है one upon one minus cos x, 2000 में, फिर एक में, तीन में, चार में और 16 में। कई बार पूछा गया सवाल है, सिंपल चीज है। मैंने आपसे कई बार कह रखा है कि अगर कॉस के साथ वन है किसी भी तरीके से तो याद रखिएगा 36 का आंकड़ा होता है कॉस का वन का, ठीक है। तो आपको सिंपली वन हटाना है, यानी आप कहेंगे यहाँ लगाएंगे कॉस टू थीटा बराबर कि टू प्लस में है ना कॉस, तो आप कहेंगे वन माइनस का टू साइन स्क्वायर थीटा, ये फॉर्मूला। लेकिन यहाँ पर है कॉस एक्स, तो आप फॉर्मूला कहेंगे कॉस एक्स के लिए कॉस थीटा बराबर one minus two sine square theta by two, ये फॉर्मूला अप्लाई कर देंगे आप, ठीक है ना। थीटा बाई टू वाला फॉर्मूला लगा दीजिए, क्लियर। कॉस एक्स के लिए फॉर्मूला लगा देंगे हम लोग, है ना। हाँ, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, integration one upon one minus कोष्टक में वन माइनस का two sine square x upon two and d x, ये हो जाएगा। अच्छी बात है। Integration one upon one minus minus के अंदर गुणा करेंगे तो माइनस एक माइनस माइनस प्लस का two sine square x upon two and d x, एक से एक कट जाएगा और ये हो जाएगा one upon two sine square x upon two and d x. दो बाहर निकाल लीजिए, वन अपॉन टू बाहर आएगा, साइन स्क्वायर ऊपर जाएगा तो आप कहेंगे cosec square x upon two and d x. अब यहाँ पर आप सिंपली कॉसेक स्क्वायर का फॉर्मूला लगा पाएंगे, जो कि होता है हमारे पास माइनस का कॉट एक्स, है ना। क्या होता है माइनस का कॉट एक्स। अच्छा, वन अपॉन टू बाहर आया, ठीक है, कॉसेक स्क्वायर होता है माइनस का कॉट, कितना होता है? माइनस का कॉट, ठीक है, क्लियर बात है। कॉसेक स्क्वायर माइनस का कॉट, एक्स अपॉन टू है, अब एक्स अपॉन टू है तो एक्स अपॉन टू रहेगा, कितना रहेगा? एक्स अपॉन टू रहेगा, बटे में एक्स के साथ किस चीज का गुणा है? एक्स के साथ एक बटे दो का गुणा है। अब एक्स के साथ एक बटे दो का गुणा है तो आप नीचे भी एक बटे दो लेंगे, अचर पद सी लेंगे, यहाँ पर एक बटे दो देख रहे हैं, यहाँ पर भी नीचे भी एक बटे दो देख रहे हैं, तो सिंपली आप क्या करेंगे, इस एक बटे दो से एक बटे दो आप कैंसिल आउट कर रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं, बढ़िया तरीके से, ठीक है। और अब ये आपका फाइनल आंसर यहाँ से मिल जाएगा हमको, माइनस का cot x upon two plus c करके ये आंसर, ठीक है। बढ़िया सवाल, one one upon one minus cos x d x minus cot x upon two plus c, ठीक है। सत्रह अठारहवें नंबर सवाल, sine square x upon one minus cos x का होल स्क्वायर डी एक्स। तो समझिएगा किस तरीके से सवाल जाने वाला है, बढ़िया सवाल है, जरा गौर कीजिएगा अच्छी तरीके से, ठीक है। तो आप कह रहे हैं इंटीग्रेशन साइन स्क्वायर को हम क्या लिख सकते हैं, देखिए वन माइनस कॉस एक्स देख रहे हैं, साइन स्क्वायर देख रहे हैं, तो सोचो आप, तो साइन स्क्वायर को हम लिख सकते हैं वन माइनस का कॉस स्क्वायर एक्स, ऐसे लिख सकते हैं ना। अब ये आपका आसान हो जाएगा सवाल, वन माइनस कॉस एक्स का होल स्क्वायर, बस इतना ध्यान दो आप, ठीक है। अब देखो ये आप a square minus b square के फॉर्मूले से जा सकते हैं, यहाँ पर अगर आप चाहो तो वन स्क्वायर कर सकते हो ना, तो ये हो गया a square minus b square, यानी एक बार प्लस में एक बार माइनस में, तो आप कहेंगे वन प्लस का कॉस एक्स एक बार प्लस में एक बार माइनस में, इस तरीके से। अच्छा देखो ये होल स्क्वायर है तो इसको आप ऐसे लिख सकते हैं one minus cos x one minus cos x, अरे भाई सिंपल बात है, है ना। और one minus cos x one minus cos x आप देख रहे हैं ऊपर नीचे कैंसिल आउट कर रहे हैं, ये आपने कैंसिल आउट कर दिया, ठीक है, इस तरीके से। तो बच कितना गया, वन प्लस का कॉस एक्स अपॉन में वन माइनस का कॉस एक्स डी एक्स, इतना बच गया। अब आपको फॉर्मूला वो अप्लाई करना है ताकि हमारा जो एक है वो कैंसिल आउट हो जाए, ठीक है ना, कॉस के साथ जो एक है वो कैंसिल हो जाए। तो यहाँ आप कहेंगे हम लगा रहे हैं कॉस थीटा बराबर two cos square theta by two minus one, और हम लोग लगा देंगे वन माइनस का two sine square theta by two. ये फॉर्मूले आप ऊपर नीचे दोनों जगह इस्तेमाल कर रहे हो, ठीक है। और वही बात मैं कहता हूं, बार बार फॉर्मूले लिखोगे, फॉर्मूले रटने नहीं पड़ेंगे, फॉर्मूले याद हो जाएंगे भैया मेरे प्यारो, ठीक है ना। बार बार इस तरीके से लिखो फॉर्मूले कि कहां पर कौन सा फॉर्मूला इस्तेमाल होगा। उससे दो चीजें होंगी, एक तो आप फॉर्मूले को बिना रटे याद कर पाओगे, ठीक है। दूसरी ये होगी कि एग्जाम में आपको ये ध्यान रहेगा कि यार मुझे सवाल लगाना है, तो सवाल लगाने के साथ साथ अगर कहीं फॉर्मूला पूछा गया है, जरूरत पड़ रही है, तो उस फॉर्मूले को भी लिखना है, ठीक है। ये आपकी हैबिट में हो जाएगा, इस बात को ध्यान रखो। कॉस थीटा के लिए हम लोग ये चीज अप्लाई कर रहे हैं, तो अप्लाई अगर हम लोग कर रहे हैं तो वन प्लस कॉस एक्स की जगह क्या रखना है, प्लस में, तो ये रखेंगे One plus two cos square x upon two minus one upon में one, one minus cos x है ना, तो माइनस का इसमें गुणा करा देंगे, ठीक है। इस माइनस का, इस माइनस का यहाँ पर अगर रखोगे कॉस एक्स की वैल्यू, तो हम लोग क्या करेंगे, माइनस के अंदर गुणा करा देंगे। माइनस के अंदर गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस एक, देखिए ये हो जाएगा माइनस एक, यहाँ कराएंगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ठीक है ना, माइनस एक माइनस माइनस प्लस, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपके पास plus two sine square x upon two and d x करके। तो अब यहाँ पर आपको सिंपली दिख रहा है ये प्लस का एक और माइनस का एक कैंसिल हुआ, प्लस एक और माइनस एक आप कैंसिल कर सकते हैं। बाकी का चाहो तो ये हम लोग प्लस दो से प्लस दो भी कैंसिल कर रहे हैं, ठीक है, या फिर अगली लाइन में कर देते हैं, चलो ठीक है। तो आप कह रहे हैं integration of two cos square x upon two upon में two sine square x upon two and d x, इतना ले रहे हैं। अब यहाँ पर आप सिंपली क्या कर सकते हैं कि भाई ये प्लस का दो और ये ऊपर नीचे दो है, उस ऊपर नीचे दो को हम लोग कैंसिल आउट कर रहे हैं, तो ये हो जाएगा integration of cos square sine square. Cos square sine square क्या होगा, cot square x upon two d x. लेकिन कॉट स्क्वायर के लिए फॉर्मूला नहीं होता है। अगर कॉट स्क्वायर के लिए फॉर्मूला नहीं होता है तो आपको पता है कि कॉसेक स्क्वायर थीटा माइनस का कॉट स्क्वायर थीटा बराबर एक। ये चीज मैं आपको कई बार बता चुका हूं कि cosec square theta minus cot square theta बराबर वन है ना। तो अब हम कॉट स्क्वायर को पक्षांतर करेंगे और एक का भी पक्षांतर करेंगे, तो कॉट स्क्वायर थीटा की जगह हमें क्या मिल जाएगा, कॉट स्क्वायर की जगह हम लोग कह सकते हैं cosec square x upon two minus one, ये बोल सकते हैं। कॉट स्क्वायर की जगह हम लोग ये रखेंगे, ठीक है। अब इसका फॉर्मूला आसानी से आपको पता है कि कॉसेक स्क्वायर का होता है माइनस का कॉट, माइनस का cot x upon two, x के साथ अपॉन में टू है तो ये हो जाएगा वन अपॉन टू और माइनस एक की जगह आएगा एक्स प्लस का सी, ठीक है। तो एक बटे दो ये पलट जाएगा, तो यहाँ से हमारे पास फाइनल आंसर आप कह सकते हैं कि भाई फाइनल आंसर हो गया, दो पलटेगा तो आप कह देंगे ये आंसर हो जाएगा दो ऊपर जाने पर माइनस का two cot x upon two और माइनस एक्स प्लस सी करके इतना हमारा फाइनल आंसर आ रहा है, ठीक है। तो ये देख लीजिए अठारहवां क्वेश्चन हो गया बढ़िया तरीके से। आगे बढ़े क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखें। अरे ये तो कई बार मैं आपको इस तरीके से समझा चुका हूँ, कोई दिक्कत नहीं। Under root of one plus sine x दो हजार नौ का सवाल है, बहुत ही आसान चीज है, ठीक है ना। ये आपका मैटर कई बार हुआ है। तो integration of under root one की जगह आपको क्या रखना है, देखिए यहाँ साइन एक्स है, ध्यान रखिएगा साइन एक्स है, साइन टू एक्स नहीं है। और चूंकि साइन टू एक्स नहीं है तो साइन एक्स के लिए आप फॉर्मूला बनाएंगे two sine x upon two into cos x upon two. Formula क्या बनाएंगे हम लोग, फॉर्मूला यहाँ पर बना रहे हैं साइन एक्स के लिए टू Sine x upon two into का कॉस एक्स अपॉन टू। तो जब ये फॉर्मूला बना रहे हैं तो एक की जगह आप क्या रखेंगे, फिर आप एक की जगह पर रखेंगे sine square x upon two plus cos square x upon two, फिर ये चीज इस्तेमाल करेंगे हम लोग, ठीक है। हम्म, तो यहाँ आप कह रहे हैं sine square x upon two plus cos square x upon two plus two sine x upon two into का cos x upon two and d x, ठीक है, ये हो जाएगा अपने पास सिस्टम एंड डी एक्स। तो यहां से आप ए प्लस बी का होल स्क्वायर यानी कि sine x upon two plus cos x upon two का होल स्क्वायर, वर्गमूल चढ़ा लीजिए, डी एक्स ले लीजिए, वर्ग से वर्गमूल हट ही जाएगा, तो ये आप कहेंगे sine x upon two plus का cos x upon two and d x करके। अच्छा, साइन एक्स अपॉन टू का कितना करेंगे, माइनस का cos x upon two, upon में एक्स के साथ बटे में दो है तो बटे दो आएगा, plus cos x upon two का आप करेंगे साइन एक्स अपॉन टू और एक्स के नीचे बटे दो है तो ये बटे दो आएगा और एक अचर पर सी आएगा, दो को आप ऊपर ले जाएंगे और यहां से आप फाइनल आंसर कह सकते हैं, प्लस को आगे ले लीजिए, ये दो ऊपर जाएगा, ठीक है, तो यहाँ आप फाइनल आंसर कह रहे हैं कि two sine x upon two, ठीक है, two sine x upon two minus का ये दो ऊपर जाएगा तो two cos x upon two और एक अचर पद सी आएगा और फाइनल आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके ये सवाल कई बार हो चुके हैं इस तरीके से, तो इनमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। ये सिस्टम आपका हो गया बढ़िया तरीके से। 19 के बाद आप आगे आ जाइए, ये 20 में देख लीजिए, one plus sine x upon two, वही चीज है, 2015 में पूछा गया सवाल है। तो देखो ये इस तरीके से सवाल कितनी बार हो चुके हैं। Under root of one plus में साइन टू एक्स हुआ, ठीक है, फिर आपका वन प्लस में साइन एक्स हुआ, अभी हुआ, फिर ये हो गया वन प्लस में साइन एक्स अपॉन टू। तो चाहे जितनी बार एक इस तरीके के सवाल लगा लो, सब वही जाएगा, ठीक है ना। हाँ, तो ये आपकी सिर्फ प्रैक्टिस के लिए है, अगर मैं बात करूं ये बनना चाहिए आप। और दूसरी बात ये है कि साइन एक्स अपॉन टू के लिए फॉर्मूला क्या लगाओगे, तो ये भी इसमें भी कोई झंझट नहीं है। देखो भाई साइन टू थीटा होता है हमारे पास कितना, two sine theta upon two into का कॉस थीटा अपॉन टू, ये होता है। फिर अगर मैं बात करता हूँ साइन थीटा की, तो आप कहते हैं ये two sine theta by two नहीं, यहाँ पर यहाँ पर मैं कहता हूँ ये साइन टू थीटा होता है two sine theta into cos theta. अगर साइन थीटा है तो आप कहते हैं sine theta upon two into का कॉस थीटा अपॉन टू, ये कहते हैं। लेकिन यहां पर है एक्स अपॉन टू, तो आप कह रहे हैं साइन थीटा बाई टू, तो आप कह देंगे यहाँ पर two sine theta upon four into का कॉस थीटा अपॉन फोर। ये चीज समझ में आई ना।
ये चीज बिल्कुल एकदम बिल्कुल क्लियर तरीके से समझ में आनी चाहिए। टू थीटा के लिए वहां थीटा थीटा, अगर थीटा है तो theta by two theta by two, और अगर थीटा बाई टू है तो दो का और भाग होगा तो theta upon four theta upon four हो जाएगा सिंपली। तो यदि आप साइन थीटा अपॉन टू के लिए इतना इस्तेमाल कर रहे हैं तो फिर एक के लिए इसी हिसाब से, एक के लिए आप इसी हिसाब से इस्तेमाल करेंगे वन बराबर आप करेंगे sine square theta upon four plus का cos square theta upon four. ये जो ये जो चीज है ना, ये इस्तेमाल करने वाले हैं, समझ गए ना, हम्म, ये इस्तेमाल करने वाले हैं यहाँ पर, ठीक है भाई। तो आप कह रहे हैं इंटीग्रेशन ऑफ अंडर रूट, आप कहेंगे sine square theta upon four plus cos square theta upon four plus का two sine theta upon four into का कॉस थीटा अपॉन फोर, और जो है ये इतना हो जाएगा, और यहाँ पर भाई आप dx कर देंगे, ठीक है। ये सिस्टम बन गया अपना, और dx ले लेंगे। ये a प्लस बी का होल स्क्वायर यानी कि वर्गमूल sine theta upon four plus cos theta upon four, इसका आप होल स्क्वायर ले रहे, वर्गमूल ले रहे, dx वर्ग से वर्गमूल हटा रहे, तो आप सिंपली कह रहे हैं sine theta upon four plus cos theta upon four, ये ले रहे हैं, ठीक है ना, dx कर रहे हैं। देखिए सिस्टम बिल्कुल क्लियर है। साइन की जगह कितना आएगा, माइनस का कॉस थीटा अपॉन फोर आएगा। अच्छा थीटा नहीं करना था, सब जगह एक्स करिए, है ना, हाँ या जल्दीबाजी में थीटा थीटा करके थीटा नहीं एक्स करना है आपको, चलिए कोई दिक्कत नहीं। ये हो जाएगा एक्स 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 एक्स, सवाल एक्स के लिए ना, हाँ तो ये एक्स, यहाँ पर भी x x cos x upon four, cos sine का हो जाएगा minus cos x upon four, x के नीचे बटे फोर है तो आप कहेंगे बटे फोर प्लस कॉस का हो जाएगा साइन एक्स अपॉन फोर, और एक्स के नीचे बटे फोर है तो यहाँ बटे फोर कर लेंगे और एक अचल पद सी ले लेंगे। बस अब सिंपली आप इस चीज को पलट लेंगे और यहाँ से हमारे पास फाइनल आंसर आ जाएगा, ठीक है ना। चार ऊपर जाएगा और एक काम ये करेंगे हम लोग, चार ऊपर ले लेंगे और प्लस वाले को आगे ले लेंगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारे पास four sine x upon four minus का four cos x upon four plus c करके इतना फाइनल आंसर हो गया, ठीक है ना, परफेक्ट वाला क्लियर बात है। ये चार ऊपर जाएगा तो four sine x upon four, ये प्लस वाला फिर माइनस वाला ले लिया, माइनस का ये चार ऊपर जाएगा तो four cos x upon four plus c करके, ठीक है। तो ये इतना अपना आंसर रहेगा परफेक्ट तरीके से, ये फॉर्मूला है, ठीक है। चलिए तो क्वेश्चन नंबर बीस हो गया, आगे बढ़े क्वेश्चन नंबर इक्कीस की तरफ फटाफट से। ये आपको दिया है इक्कीस नंबर, देखिए बहुत ही सिंपल सवाल है, एक्स क्यूब माइनस वन। अब मैंने आपसे कहा था जिसको भी ये फॉर्मूला पता है इसका तो बहुत आसानी से सवाल लग जाएगा। क्या है formula, a cube minus b cube का क्या होता है, ए माइनस बी, ठीक है, a minus b, a square plus a b minus b square, ठीक है ना। इस तरीके से अगर मैं बात करता हूं तो यहाँ पर आप क्या इस्तेमाल करेंगे, X cube minus one के लिए आप कहेंगे x minus one और x square plus x plus one, ठीक है। तो आप इस चीज का इस्तेमाल कर रहे हैं, क्लियर है। ये फॉर्मूला लगा के आप यहाँ पर इस चीज का इस्तेमाल कर रहे हैं और 2013 में पूछा गया आपका सवाल है, ठीक है ना। देखिए यहाँ पर ये हो जाएगा हमारे पास थ्री और x square x plus x plus one बटे फाइव और एक्स क्यूब माइनस वन की जगह आएगा x minus one and x square plus x plus one करके डी एक्स। अब आपको दिख रहा है ये x square plus x plus one cancel out होगा, तीन बटे पांच बाहर निकाल लेंगे, इंटीग्रेशन अपॉन में बचेगा one upon x minus one and d x. Simple बात है। अब ये और भी ज्यादा सिंपल है क्योंकि मैं आपको बता रखा हूँ कि अगर इस तरीके से है तो ये सिस्टम किसमें आएगा, लॉग में आएगा। अपॉन में यदि x की घात सिंगल है, अपॉन में यदि x की घात सिंगल है, इस तरीके से मैटर है, तो वो जो मैटर जाएगा वो लॉग के लिए जाएगा, ठीक है ना। ये चीज मैंने आपको बता रखी है, इस बात को याद रखिएगा, ठीक है। हम्म तो अगर शुरू से क्लासेस देखेंगे तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो ये हो जाएगा लॉग x माइनस वन, ठीक है, लॉग x माइनस वन और एक अचर पद c करके, ठीक है। तो इतना अपना परफेक्ट आंसर हो जाएगा। x के साथ किसी चीज का गुणा है नहीं तो बटे में कुछ लेना नहीं है और ये हमारा फाइनल आंसर आ जाएगा, ठीक है। 21 के बाद हम लोग कह रहे हैं 22, और ये भी आसान चीज है। देखिए ये भी आपका फॉर्मूला डायरेक्ट अगर मैं चाहूँ ना तो ये फॉर्मूला भी आपका डायरेक्ट जा रहा है, जो कि देखिए यहाँ पर भी स्क्वायर है, यहाँ पर भी स्क्वायर है और बीच में प्लस है। इस स्थिति में फॉर्मूला क्या बनता है, one upon a square plus x square वाला formula, one upon a tan inverse x upon a plus c, ठीक है। तो ये फॉर्मूला होता कि नहीं, देखिए यहाँ पर भी स्क्वायर, यहाँ पर भी स्क्वायर, दोनों तरफ स्क्वायर, बीच में प्लस, सिस्टम वही है कि नहीं, देख लो। अलग तो सिस्टम आपको दिख नहीं रहा, नहीं दिख रहा, ठीक है, तो नहीं दिख रहा तो सीधे सीधे हो जाएगा, क्या होगा वन अपॉन ये हो जाएगा बी स्क्वायर प्लस यहाँ पर लिखेंगे आप ए एक्स का स्क्वायर एंड डी एक्स, ठीक है, अच्छी बात है। वन अपॉन ए, तो वन अपॉन ए, ए की जगह बी है ना, तो one upon b and tan inverse x upon a, यानी कि ए एक्स, तो ए एक्स अपॉन और ये है इस साइड बी, अपॉन में बी, और एक्स के साथ किस चीज का गुणा है, एक्स के साथ ए का गुणा है, तो ए का गुणा है तो अपॉन में ए और ए का अचर पद सी, ठीक है। ये वाला जो ए होगा वो बी के साथ चला जाएगा, क्यों चला जाएगा, ऐसे चला जाएगा क्योंकि ए के नीचे आप वन रखेंगे और एक जो ये एक है वो पलटेगा, एक ऊपर जाएगा और ए नीचे रहेगा, तो वन अपॉन ए जाएगा कि नहीं, ऐसे जाएगा, ठीक है। तो इस केस में जो ए है वो बी के साथ गुणा कर जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप सिंपली कहेंगे वन अपॉन ए बी और tan inverse A x upon b plus c, इस तरीके से आप आंसर बता रहे हैं, ठीक है। तो ये हो गया one upon a b tan inverse a x upon b plus c करके इतना आंसर हो गया, ठीक है ना, क्लियर बात है, एकदम बिल्कुल सिंपल मामला था, आपको मैंने ये चीज समझाई भी थी, ठीक है। दोनों तरफ स्क्वायर है, बीच में प्लस है, फॉर्मूला आपका टेन इनवर्स के लिए जाएगा, इस तरीके से आप ले लेंगे सीधे सीधे। बाईस हो गया, आगे बढ़ चलिए तेईसवां सवाल देखिए, two x minus one upon x plus one का होल स्क्वायर। सिंपल चीज है, यदि आप थोड़ा सा इसको समझते हैं, ठीक है, समझेंगे तो ये चीज आसान हो जाएगी। थोड़ा सा सब देखो, मैं आपको पहले भी कई बार कहा है कि जो चीज नीचे होती है, जो आप नीचे सिस्टम देखते हैं उसी सिस्टम को बनाते हैं। नीचे x प्लस वन है ना, हाँ, तो जब नीचे x प्लस वन है तो उसी सिस्टम को आप ऊपर बना रहे हो। कैसे बनाओगे समझो। अब यहाँ पर x प्लस वन है तो टू एक्स है और यहाँ पर माइनस एक है, तो समझिएगा बहुत आसानी से ये सिस्टम है आपका टू एक्स, ठीक है। अच्छा ध्यान दो, यहाँ x प्लस वन है ना, x प्लस वन बनाने के लिए कैसे करोगे, अगर हमने टू एक्स लिया तो आप दो ले लीजिए, प्लस का अगर हमने दो ले लिया, देखो दो कॉमन आने पर नीचे वाला x प्लस वन बन जाएगा। बात को समझ में आई? मैं आपसे क्या बोला कि जो नीचे सिस्टम होता है उसी सिस्टम को हम लोग बनाने की कोशिश करते हैं। तो उस केस में मैंने क्या किया कि ये x प्लस वन है ना, तो ऊपर टू एक्स है, तो टू एक्स के साथ प्लस दो ले लो। अब प्लस दो लेने पर दो कॉमन निकालोगे तो बन जाएगा, ठीक है। लेकिन हमको माइनस एक चाहिए, तो माइनस एक कैसे आएगा, अगर आपने माइनस तीन ले लिया, बैलेंस करने के लिए माइनस एक चाहिए ना, तो बैलेंस करने के लिए क्या करोगे, माइनस तीन ले लो। अब ये माइनस का एक दिखेगा आपको, अभी ठीक है। तो आप कह रहे हैं एक्स प्लस वन का whole square and d x. अब ये सिंपल है, दो का आप कॉमन निकालो यहाँ पर, तो ये हो जाएगा एक्स प्लस वन माइनस का तीन बटे एक्स प्लस वन का whole square and d x. अब सिंपली आप क्या कहेंगे कि एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर अलग अलग भाग कर देंगे, तो हमको ये मिल जाएगा कितना, two and x plus one upon में एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर माइनस का three upon x plus one का whole square and d x, इस तरीके से, ठीक है। तो ये सिस्टम हो गया, और ये आप आसानी से देख रहे हैं कि x प्लस वन से ये एक x plus one cancel out हो रहा है, ये x प्लस वन को हम ऊपर ले जाएंगे, चाहो तो ले जाना चाहो तो, ठीक है। हम्म, तो यहाँ से कितना मिल जाएगा, हम कह रहे हैं इंटीग्रेशन ऑफ ये हो जाएगा two upon x plus one, two upon x plus one minus का तीन, और ये एक्स प्लस वन ऊपर जाएगा तो एक्स प्लस वन की पावर माइनस का टू, इतना ले लेंगे सिस्टम, ठीक है ना। हाँ, चाहो तो यहाँ स्टार वगैरह लगा लेना, ठीक है, ये ये स्टार वगैरह कर दिया, ये सिस्टम आपको क्लियर होना चाहिए। एक्स प्लस वन बनाना था नीचे, तो इस तरीके से ये एक्स प्लस वन आपका सिस्टम बन जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ चलते हैं, तो अब सिस्टम देखेंगे आगे और क्या होगा भाई। अब तो यहाँ से तो आप हल कर लेंगे, है ना। Two upon x plus one है, अपॉन में एक्स प्लस वन है, एक्स की घात सिंगल है, तो आप अच्छे से ये केस जानते हैं कि ये सिस्टम जाएगा लॉग के लिए। किसके जाएगा सिस्टम, ये सिस्टम आपका जाएगा भैया मेरे प्यारो, ये सिस्टम जाएगा हमारा लॉग के लिए।
है ना, इंटीग्रेशन नहीं लगाएंगे, बराबर टू बाहर निकालेंगे, टू बाहर निकालेंगे, सिस्टम आपका लॉग के लिए जाएगा, लॉग एक्स प्लस वन के लिए जाएगा। ये माइनस का तीन है, ठीक है, माइनस तीन बाहर निकालेंगे, एक्स प्लस वन की पावर माइनस दो है तो घात में एक जोड़ते हैं, तीन हमने बाहर निकाल ही लिया, तो आप कहेंगे एक्स प्लस वन की पावर माइनस दो में एक जोड़ो तो माइनस एक बटे माइनस एक और प्लस का ये सी हो गया, ठीक है, इतनी बात क्लियर है। अच्छा, माइनस और माइनस ही आपका प्लस कर दोगे तो यहाँ पर सिंपली करें two log x plus one minus minus plus हो गया थ्री, और ये निगेटिव पावर है तो one upon x plus one कह रहे हो और प्लस सी बोल रहे हो, तो इतना आंसर बोल दोगे आप सिंपली, ठीक है, two log x plus one plus three और one upon x plus one plus c करके इस तरीके से। चाहो तो इतना बोल दो, या फिर आप एक काम ये कर लो कि तीन को जो है, तीन को इसको ऊपर ले जाओ, यानी आप कह रहे हैं two log x plus one plus का three upon x plus one और प्लस सी, तो चाहो इतना आंसर कह दो, ऊपर वाला कह दो, कोई दिक्कत नहीं, हर चीज क्लियर है, ठीक है। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर तेईस। अगला सवाल देखें अगर हम लोग, अगला सवाल हमारे पास है चौबीस नंबर का, x upon under root one minus x d x, ठीक है, बढ़िया सा सवाल है। देखो प्रतिस्थापन करना, प्रतिस्थापन करने के लिए हम लोग कई चीजें कर सकते हैं। या तो आप देखो under root one minus x को पूरा मान लो, टी मान लो, है ना, under root one minus x को पूरे को टी मान लो, या अकेले वन माइनस एक्स को टी मान लो, ठीक है, कैसे भी करोगे हो जाएगा सिस्टम। तो हम लोग क्या कर रहे हैं, यहाँ पर मान रहे हैं, माना under root one minus x बराबर टी, तो हम लोग कह सकते हैं वन माइनस एक्स बराबर टी स्क्वायर, क्योंकि वर्गमूल है, इस तरफ आएगा वर्ग हो जाएगा। एक्स देख रहे हो ना यहाँ पर, ये एक्स देख रहे हो, तो एक्स की वैल्यू निकालेंगे। अब एक्स की वैल्यू कितनी निकलेगी, आप देखिए यहाँ पर ये एक्स इस तरफ जाएगा प्लस का हो जाएगा, टी स्क्वायर का पक्षांतर हो गया तो वन माइनस का टी स्क्वायर ये ले लेंगे हम, ठीक है ना। अच्छा अवकलन करो, एक्स का अवकलन ले रहे हो डी एक्स, वन का जीरो माइनस टी स्क्वायर का हो जाएगा टू टी इंटू का डी टी, ठीक है। तो यहाँ पर ये सारी चीजें यहाँ पर रिप्लेस कर दोगे, प्रतिस्थापित कर दोगे, सब्स्टिट्यूट कर दोगे, इन सब चीजों को सब्स्टिट्यूट करोगे यहाँ पर। इंटीग्रेशन ऑफ एक्स की जगह कितना आएगा, वन माइनस का टी स्क्वायर आएगा, अपॉन में under root one minus x की जगह कितना आएगा, टी आएगा, एंड ये डी एक्स की जगह कितना आएगा, ये आएगा डी एक्स की जगह मैं बात करता हूँ, ये इतना आएगा माइनस का टू टी इंटू का डी टी, माइनस का टू टी इंटू का डी टी। और यहाँ आप अच्छे से देख रहे हो, ये हमारा टी से टी कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है ना, टी से हम लोग टी कैंसिल आउट कर रहे हैं। तो अब हमारे पास कितना बचेगा, देखिए माइनस दो है, तो आप कह रहे हैं integration of minus two one minus का t square and d t, ठीक है। चाहो तो माइनस दो का गुणा कर लो या फिर माइनस दो को बाहर निकाल लो, तो मैं तो ये कहता हूँ माइनस दो का गुणा ही कर लो, ठीक है, वो ज़्यादा सही है। तो मैं क्या करता हूँ माइनस दो का गुणा करा देता हूँ। तो आप कह रहे हैं इंटीग्रेशन ऑफ माइनस दो का गुणा कराने पर माइनस दो minus minus plus two T square and d t इतना मिल गया हमारे पास, ठीक है। तो अब हमारे पास कितना हो जाएगा, देखिए अचर पद होता है तो ये होगा टू टी, याद रखना टी के सापेक्ष कर रहे हो तो माइनस दो है, अचर पद है तो अचर पद रहेगा और एक टी आ जाएगा, ठीक है। हाँ, और यहां पर कितना होगा टू टी की घात तीन बटे तीन प्लस सी। सिस्टम एकदम बिल्कुल परफेक्ट है, है ना। अचर पद है तो अचर पद रखोगे साइड में और एक वन का हो जाएगा टी, है ना, और टू बाहर टी स्क्वायर का घात में एक जोड़ते हैं तो घात में हो गया तीन बटे तीन प्लस सी, और टी के स्थान पे आपको रखना है under root one minus x, plus वाले मामले को आगे ले लो तो टू अपॉन थ्री, और यहाँ पर टी की घात तीन है तो आप कह रहे हैं under root one minus x की घात तीन, इस तरीके से under root one minus x की घात तीन माइनस का two under root one minus x और प्लस सी करके इतना आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। बढ़िया सवाल, अच्छा सवाल, ठीक है। आगे बढ़ चलते हैं। चौबीस के बाद भैया मेरे अट्ठाईस सवाल दिए थे मैंने, पच्चीसवां सवाल देख लीजिए, जो कि आपको कुछ इस तरीके से दिया है कि integration of cos x upon one plus cos x. सवाल बहुत आसान है, क्या करने वाले हैं, परिमेयकरण करने से आ जाएगा ये आपका, है ना। हाँ, परिमेयकरण कर लीजिए। तो आप कह रहे हैं cos x upon one plus का cos x into one minus का cos x upon one minus का cos x and dx। देखिए आपको मैं याद दिला दूं कि पिछली क्लास में भी हमने इस तरीके के जो परिमेयकरण वाले सवाल थे वो लगाए थे, तो आपको ये ध्यान रखना है भाई, यही तो मैं कहता हूँ समाकलन की यही तो बात रहती कि समाकलन आप किसी एक डायरेक्शन में नहीं जाएगा, हुँ? उस चीज को समझने के लिए प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। तो कल हम लोगों ने इस तरीके के जो सवाल लगाए थे परिमेयकरण वाले, उसी तरीके का चीज है ये वाला भी, ठीक है, cos x upon one plus cos x, ठीक है। तो यहां से आपको कितना मिल जाएगा, अगर मैं बात करूं तो ये हो जाएगा cos x और वन माइनस कॉस एक्स, ठीक है भाई, और a plus b a minus b यानी कि ए स्क्वायर माइनस का b square cos square x and d x. अच्छा, one minus cos square x हो जाएगा हमारे पास साइन स्क्वायर एक्स, और हम लोग कॉस एक्स का अंदर गुणा कर देंगे, integration of cos x minus का कॉस स्क्वायर एक्स अपॉन में यहाँ पर आप ले लेंगे sine square x and d x, ठीक है। इस साइन स्क्वायर एक्स का आप भाग दे देंगे अलग अलग, ओके, चलिए अच्छी बात है, भाग दे दीजिए अलग अलग, तो अलग अलग हम भाग देंगे। इंटीग्रेशन ऑफ आप कह रहे हैं यहाँ पर कॉस एक्स बटे साइन स्क्वायर एक्स माइनस का यहाँ आप कह लीजिए कॉस स्क्वायर एक्स बटे साइन स्क्वायर एक्स और डी एक्स, ठीक है। अब आप सवाल कर पाओगे आसानी से, ठीक है। इस तरीके से कई बार चीजें हुई हैं, ये साइन स्क्वायर एक्स है तो साइन साइन कर लीजिए अलग अलग, इंटीग्रेशन ऑफ यहाँ आप करेंगे इसको क्या करेंगे one upon sine x, one upon sine x into का कॉस एक्स बटे साइन एक्स ऐसे कर लेंगे, माइनस का कॉस बटे साइन हो जाएगा हमारे पास कॉट स्क्वायर एक्स, ठीक है, एंड डी एक्स। अच्छा कॉट स्क्वायर एक्स क्या होता है, ये होता है cosec square x minus one, ठीक है। कॉट स्क्वायर का कोई फॉर्मूला नहीं होता है, लेकिन कॉट कॉट स्क्वायर को हम लिख सकते हैं cosec square x minus one, और इस माइनस का पूरे के साथ गुणा होगा, इसके साथ होगा कि नहीं होगा, तो ये हो जाएगा माइनस का कॉसेक स्क्वायर एक्स और माइनस माइनस प्लस एक, ठीक है, इस माइनस का इसके साथ गुणा होगा। कॉट स्क्वायर की जगह हम रखेंगे cosec square x minus one, ठीक है, लेकिन ये माइनस देख रहे हो तो इस माइनस का हम पूरे में गुणा करा देंगे, ठीक है। तो ये चीज मैं डायरेक्ट कर रहा हूं यहाँ से, तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा इंटीग्रेशन वन अपॉन साइन है, तो आप कह रहे हैं कॉसेक एक्स माई इंटू में कॉस बटे साइन, आप कह रहे हैं कॉट एक्स माइनस है, अंदर गुणा कराते जाएंगे तो ये हो जाएगा हमारे पास cosec square x minus minus plus एक एंड डी एक्स। अब ये आप आसानी से कर पाएंगे, कॉसेक एक्स इंटू का कॉट एक्स माइनस का cosec x minus cosec square x minus का कॉट एक्स प्लस एक का हो जाएगा एक्स प्लस का सी। तो यहां से आप क्या फाइनल आंसर कह सकते हैं, minus minus plus cot x minus का कॉसेक एक्स प्लस का एक्स प्लस का सी, और ये अपना फाइनल आंसर हो गया, ठीक है। बढ़िया तरीके से देख लीजिए, अच्छा सवाल था, ठीक है। इस तरीके के सवाल हम लोगों ने कल लगाए थे परमीकरण वाले, है ना, तो ये एक तरीके से हो गया सवाल। आगे बढ़ जाते हैं, ये हो गया आपका 25वां सवाल। अब आपका ये सवाल दिया है 26वां, जो कि बहुत ही आसान सवाल है। अगर मैं सवाल की बात करता हूँ, बहुत ही आसान सवाल। देखो आपको लग रहा होगा बड़ा सवाल, लेकिन है बहुत ही आसान सवाल। करना क्या है, वही बात है कि कॉस टू थीटा के लिए फॉर्मूला अप्लाई कर देंगे। यहाँ पर आप कहेंगे कि integration of cos two theta के लिए लगाएंगे two cos square theta minus one, है ना, two cos square x minus one ये लेंगे। अच्छा ये माइनस देख रहे हो तो माइनस का गुणा भी करोगे, माइनस, और यहाँ आएगा two cos square A minus one, इस माइनस का अंदर गुणा हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा, तो ये प्लस आएगा, कितना आएगा, प्लस आएगा, ठीक है, तो ये इतना बन जाएगा। एकदम बिल्कुल परफेक्ट क्लियर है। माइनस है, कॉस टू ए के लिए रखोगे two cos square A minus one, लेकिन माइनस का अंदर गुणा करोगे तो प्लस एक हो जाएगा। बटे में ये हमारे पास है कॉस एक्स माइनस का cos A and D x करके। देखिए माइनस एक और प्लस एक कैंसिल आउट हो रहा है, आपको अच्छे से दिख रहा है कि माइनस एक और प्लस एक हम लोग कैंसिल आउट कर रहे हैं, माइनस एक और प्लस एक कैंसिल आउट हो रहा है, दो कॉमन निकल रहा है, निकल रहा है कि नहीं, ध्यान से देखो, दो आपका कॉमन निकल रहा है, तो दो हमने कॉमन निकाला तो ये हो जाएगा कॉस स्क्वायर एक्स माइनस का कॉस स्क्वायर ए अपॉन में कॉस एक्स माइनस का cos A and D x, इतना हो जाएगा। अच्छी बात है, हाँ। और यहाँ पर आप simply A square minus B square का फॉर्मूला लगा पाओगे, बिल्कुल लगा पाओगे। तो दो बाहर रख रहे हो, इंटीग्रेशन कर रहे हो, एक बार प्लस में एक बार माइनस में, cos x plus cos A और कॉस एक्स माइनस का कॉस ए अपॉन में सिस्टम है हमारे पास कॉस एक्स माइनस का कॉस ए करके एंड dx करके, ठीक है। तो ये इतना क्लियर है, ये आपका सिस्टम बना, cos x minus cos a, cos x minus cos a करके ये हो जाएगा, cos x plus cos a बच जाएगा हमारे पास सिंपली सिस्टम, ठीक है। तो ये आपका सिस्टम यहाँ पर इस तरीके से हो गया, और ये कितना बचा cos x plus cos a, ठीक है। तो ये two cos x plus cos a करके कितना बच जाएगा, एन डी एक्स हो जाएगा, ठीक है। अच्छा क्या हो जाएगा, टू कॉस एक्स का हो जाएगा आपके पास सिंपली साइन एक्स, अच्छी बात है, कॉस एक्स का हो जाएगा साइन एक्स, कॉस ए अचर पद है, जब कॉस ए अचर पद है तो बाहर रहेगा और एक्स आ जाएगा, तो एक्स इंटू का कॉस ए प्लस सी। अरे बात क्लियर है ना एकदम? हाँ, कॉस एक्स का तो साइन एक्स हो जाएगा, कॉस ए अचर पद है, कॉस ए अचर पद है तो इसका समाकलन नहीं होगा, ये बाहर रहेगा, समाकलन किसका होगा, वन का होगा, है ना। हाँ, तो अचर पद होता है तो क्या होता है, एक एक्स भी आ जाता है, तो कॉस ए रहेगा और एक्स आ जाएगा प्लस सी हो जाएगा, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। अरे समझते हो ना अचर पद का? हाँ, अगर आपको कॉस ए का समाकलन करना है तो कैसे करोगे, कॉस ए बाहर रखोगे, integration one into d x, one का करोगे तो हो जाएगा हमारे पास इंटू में एक्स, यानी आप कह रहे हो x into cos A, x into cos A. समझते हो? हाँ, बढ़िया तरीके से समझते हो आप लोग, बहुत अच्छी तरीके से, शानदार तरीके से, ठीक है। छब्बीसवां हो गया, सत्ताईसवां देखो फटाफट से, sine cube x plus cos cube x upon sine square x into cos square x. तो अगर मैं सवाल की बात कर लेता हूं तो सवाल बहुत ही ज्यादा सिंपल है, कोई ज्यादा कठिन सवाल नहीं है। देखने में आपको बहुत ज्यादा हैवी लग रहा होगा, लेकिन सवाल बहुत आसान है। करना कुछ नहीं, अलग अलग भाग देना, कटेगा पिटेगा और आपका सवाल हल हो जाएगा, ठीक है। देखिएगा अलग अलग, सबसे पहले आप लोग भाग दे दिए, इंटीग्रेशन ऑफ यहाँ पर आप कह रहे हैं साइन क्यूब एक्स अपॉन में sine square x into cos square x simply plus का कॉस क्यूब एक्स अपॉन में साइन स्क्वायर एक्स इंटू का कॉस स्क्वायर एक्स, इस तरीके से एंड डी एक्स सिंपली आप ये ले रहे हैं, बहुत बढ़िया। अब यहाँ पर साइन स्क्वायर एक्स से साइन क्यूब एक्स ये आप काट रहे हैं, तो इंटीग्रेशन आप यहाँ पर ले रहे हैं साइन एक्स अपॉन में कॉस स्क्वायर एक्स प्लस का यहाँ पर सिंपली कॉस स्क्वायर एक्स से कॉस क्यूब कटेगा, ऊपर कॉस बच जाएगा, नीचे साइन स्क्वायर एक्स बच जाएगा। अभी देखो आपको अगर ये चीज पता चल गई होगी कि इस तरीके के सिस्टम को हम लोग कई बार कैसे कर लेते हैं। ये आपका जो सिस्टम बन जाता है इसको हम लोग सिंपली करते हैं, कॉस स्क्वायर को दो कॉस कर लेंगे, cos x into cos x, और यहाँ पर भी साइन स्क्वायर एक्स को sine x into sine x कर लेंगे। एकदम परफेक्ट है ना मामला? हाँ, कोई मामले में प्रॉब्लम नहीं है, इस तरीके से कई बार हो चुके हैं चीजें। तो कॉस स्क्वायर एक्स के लिए हम ले रहे हैं one upon cos x into का यहाँ कर रहे हैं साइन एक्स अपॉन में कॉस एक्स प्लस, और यहाँ कॉस एक्स है तो ये आप कर रहे हैं कॉस एक्स अपॉन में साइन एक्स इंटू का, अच्छा यहाँ पर क्या करो, यहाँ पर साइन स्क्वायर है, sine x into sine x करना है तो वन अपॉन साइन एक्स और कॉस एक्स अपॉन में साइन एक्स ऐसे ले लेते हैं, ठीक है, डी एक्स। बस अब ये आपका सवाल आ, आसानी से हल हो रहा है। कितना आसान सवाल है, है ना। हाँ, तो यहाँ आप क्या करें, कॉस ऊपर जाएगा तो यहाँ पर हो गया सेक एक्स इंटू साइन बटे कॉस कर रहे हैं, टेन एक्स प्लस साइन ऊपर जाएगा तो ये हो जाएगा कॉसेक एक्स इंटू का कॉस बटे साइन हो गया हमारे पास कॉट एक्स डी एक्स बराबर। तो ये फाइनल आंसर, ये होता है सेक एक्स, ये होता है माइनस का कॉस एक्स माइनस का cosec x, sec x minus का कॉसेक एक्स प्लस सी करके ये अपना फाइनल आंसर हो गया, ठीक है ना। कितना सरल सवाल, जरूर आपको कठिन दिख रहा होगा लेकिन था नहीं, सरल सवाल था, ठीक है। 27 और आज का आपका ये आखिरी 28 सवाल जो कि दो सन 2000 में पूछा गया सवाल है। इस तरीके का सिंपल सवाल ये भी है जो कि है आपका integration of one upon under root two x plus three plus under root two x minus three. देखिए दिख रहा है भी लेकिन सवाल बहुत आसान है, परमीकरण कर दीजिए, आसानी से आ जाएगा आपका सवाल, ठीक है। तो यहाँ पर ले रहे हैं integration of one upon under root two x plus three, ठीक है, two x plus three plus under root two x minus three, इस तरीके से आप ले रहे हैं। फिर परमीकरण करना है आपको, under root two x plus three, बीच में प्लस है तो बीच में आप माइनस ले लेंगे, टू एक्स माइनस थ्री इस तरीके से, ठीक है। और अपॉन में under root two x plus three और minus under root two x minus three इस तरीके से, ठीक है ना। ये सिस्टम आपका बन गया और ये dx हो जाएगा। ऊपर वाला रहेगा, नीचे वाला जो सिस्टम जाएगा a plus b and a minus b करके, a plus b and a minus b करके जाएगा ना। तो ये आप हो रहा है टू एक्स प्लस थ्री और माइनस में under root two x minus three, इस तरीके से आप ले रहे हैं, ठीक है। और अपॉन में a प्लस बी और ए माइनस बी यानी under root two x plus three का whole square minus under root two x minus three का होल स्क्वायर, ये सिस्टम आपका बन जाएगा। एंड uh, आप यहाँ कर रहे हैं डी एक्स, अच्छी बात है। Integration under root two x plus three और minus under root two x minus three ये हो रहा है। अपॉन में ये आप ले रहे हैं वर्ग से वर्गमूल हटाया, वर्ग से वर्गमूल हटाया तो आपको मिल जाएगा two x plus three, minus का अंदर गुणा करा देंगे, ठीक है, माइनस का आप अंदर गुणा करा दीजिए, ये माइनस है अंदर गुणा होगा है ना, माइनस ये बनेगा टू एक्स माइनस थ्री, इस माइनस का आप अंदर गुणा भी करा देंगे, ठीक है। तो जब माइनस का अंदर गुणा कराएंगे तो ये हो जाएगा माइनस का और माइनस माइनस प्लस का तीन आ जाएगा और डी एक्स आ जाएगा। अब सिंपली आप देख रहे हैं टू एक्स से टू एक्स कटेगा, ये तीनों तीन मिलके छह हो जाएगा, तो एक बटे छह को हम लोग बाहर निकाल रहे हैं, ठीक है।
वन अपॉन सिक्स को बाहर निकाल लिया। अरे समझ में आई बात, माइनस का मैंने अंदर गुणा किया, वर्ग से वर्गमूल हटाया, वर्ग से वर्गमूल हटाया, माइनस का अंदर गुणा किया, तो माइनस का two x minus minus plus का तीन, टू एक्स टू एक्स कटा, प्लस तीन प्लस तीन मिलके छह हो गया, एक बटे छह को बाहर निकाला। ये है हमारे पास टू एक्स प्लस तीन की घात एक बटे दो माइनस टू एक्स माइनस तीन की घात एक बटे दो, इस तरीके से एंड डी एक्स। अब यहाँ पर घात वाला आप फॉर्मूला लगा देंगे और आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप कर रहे हैं वन अपॉन सिक्स, एक बटे दो में एक जोड़ना है, ठीक है, घात में एक जोड़ते हैं तो एक बटे दो में एक जोड़ो तो तीन बटे दो, यानी आप कर रहे हैं two x plus three, two x plus three की घात तीन बटे दो बटे तीन बटे दो, इस तरीके से, और बीच में है minus and two x minus three, two x minus तीन और घात एक बटे दो, तो एक जोड़ेंगे तो तीन बटे दो और जो घात बनेगी वो तीन बटे दो प्लस का सी। लेकिन यहाँ एक गलती मत कर देना, ध्यान रखना इस बात को। जैसे मैंने आपसे कहा ना x के साथ किसका गुणा है, दो का गुणा, तो जब x के साथ दो का गुणा है तो इंटू में यहाँ टू भी रखोगे और यहाँ पर भी दो का गुणा है तो इंटू में टू रखोगे, तो ये दो से आप दो काट दोगे, ठीक है। ये चीज क्लियर है मेरे भैया, ये दो से ये दो कट जाएगा, इस दो से ये दो कट जाएगा। इस बात को ध्यान रखिएगा बहुत अच्छी तरीके से कि ये टू एक्स प्लस तीन था, टू एक्स प्लस तीन की घात एक बटे दो, तो घात में एक जोड़ोगे तो तीन बटे दो, नीचे भी तीन बटे दो, टू एक्स माइनस तीन की घात एक बटे दो है, एक जोड़ोगे तो टू एक्स माइनस तीन की घात एक बटे दो, तीन बटे दो, और बटे में तीन बटे दो जाएगा। लेकिन ध्यान ये रखना है कि एक्स के साथ दो का गुणा हो रहा तो बटे में दो और जाएगा, तो दो से दो हमने काट दिए सिंपली। अब ये बटे में तीन देख रहे हो आप, तो तीन को बाहर निकाल लोगे तो छह तीन अठारह ले रहे हो, एक बटे अठारह, और अंदर सिस्टम आपका बन रहा है टू एक्स प्लस तीन की घात तीन बटे दो माइनस टू एक्स माइनस तीन की घात है तीन बटे दो, एक अचर पद सी, और ये परफेक्ट आंसर आप बता रहे हैं शानदार वाला, ठीक है। देख लीजिए कोई भी दिक्कत नहीं है, बढ़िया तरीके से आपने 28 सवाल लगाए हैं। देखिए समाकलन में मेहनत करनी है, देखिए हम मैं इस बात पर बहुत जोर दे रहा हूं क्योंकि समाकलन आपकी सबसे बड़ा चैप्टर है, सबसे ज्यादा एक्सरसाइज है, सबसे ज्यादा क्वेश्चन है, इसलिए इस पर आप बहुत ज्यादा मेहनत कीजिए। एंड टाइम पे अगर आपको इस पर रिवीजन ना करना पड़ा ना कि इसके सवाल नहीं है मुझे तो कहीं से भी आ जाएगा समाकलन, दिक्कत नहीं, थोड़ा बहुत देख के चला जाऊंगा, जो कठिन कठिन सवाल होंगे उन पर मैं स्टार लगा लूंगा और देख के चला जाऊंगा, तो चीजें आपकी बहुत ड्यूरेबल हो जाएंगी आपके लिए एग्जाम को ध्यान में रखते हुए, ठीक है। अब हम लोग का क्या है, अट्ठाईस सवाल कल के ये हो गए, आप लोग चेक कर लीजिएगा, बताइएगा मुझे, कमेंट्स थोड़ा बहुत करते जाइए करिए, सुकून मिलता है, अच्छा लगता है अगर आप लोग कमेंट्स करते जाते हैं, थोड़ी बहुत इमोजी वगैरह भी डाल दिया करिए। ये जरूर बताइएगा अट्ठाईस में से कितने बन गए थे आपसे, ठीक है, हाँ इतना जरूर कीजिएगा। अब हम लोग होमवर्क की तरफ बढ़ते हैं, तो फटाफट से होमवर्क देख लीजिए शानदार वाला, और सवाल आप लोग देखते आइएगा, स्क्रीनशॉट ले लेगा, टाइम मैं दूंगा तो स्क्रीनशॉट ले लेना। निम्न को समाकलन, निम्न का समाकलन कीजिए। पहला सवाल आपका है टेन एक्स, ठीक है, दूसरा है कॉट एक्स, तीसरा है सेक एक्स, चौथा है कॉसेक एक्स। अगर मेरी आपने क्लासेस देखी हैं तो ये आप बहुत आसानी से लगा पाएंगे। इसके अलावा ध्यान रखिएगा एनसीईआरटी का जो आपका कोर्स है वो मैं करा चुका हूँ कंप्लीट, उसको जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। तो ये आपका इस तरीके से है ना, ये बढ़िया तरीके से ध्यान रखेंगे। अगला सवाल है हमारे पास ई की पावर एक्स माइनस ई की पावर माइनस एक्स अपॉन ई की पावर एक्स प्लस ई की पावर माइनस एक्स। ये कितनी बार सवाल पूछा गया है, ठीक है, बढ़िया सवाल लेते हैं हम। और अगला है cosec x upon log tan x by two, दो हज़ार आठ में पूछा गया सवाल है। अगला सवाल देखिए दो हज़ार बारह में, सोलह में, सत्रह में पूछा गया sine two x upon a cos square x plus b sine square x, ये भी बढ़िया सवाल है। अगला सवाल है one upon sec x minus tan x. अगला सवाल है one upon one plus tan x, ठीक है, ये हो गए नौ सवाल। आगे देख लेते हैं, दसवां सवाल इस तरीके से दे दिया आपको one minus tan x upon one plus tan x. अगला सवाल हमारे पास है साइन एक्स अपॉन में साइन एक्स प्लस ए। अगला सवाल हमारे पास है कुछ sine x plus a upon sine x plus b. अगला सवाल देखिए sine x minus a upon sine x plus a, ठीक है, दो हज़ार तेरह में सोलह में पूछा गया सवाल है, ठीक है, एक जैसे सवाल दिख रहे होंगे आपको। Cos x upon cos x minus a कितनी बार पूछा गया, दो हज़ार चार में, सात में, तेरह में, सोलह में, सत्रह में। अगला सवाल देखिए, तो ये पंद्रहवां सवाल है x upon a square plus x square, दो हज़ार दस में पूछा गया सवाल है। बढ़िया तरीके से पंद्रह सवाल देखिए और इनका एक फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जल्दी जल्दी लीजिए, वीडियो पॉज कर लीजिए और इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए फटाफट से। आगे बढ़ चलते हैं होमवर्क में और आपके पंद्रह सवाल हो गए, तो अगला सवाल लेते हैं हम लोग सोलहवां सवाल कुछ इस तरीके से दे दिया है। दो हज़ार आठ में पूछा गया सवाल है a x square upon one minus two x cube, बढ़िया सा देखिए कितनी बार पूछा, दो हज़ार एक में, पांच में, बारह में, पंद्रह में, सोलह में, one upon under root x plus x करके, ठीक है, सोलह सत्रह अठारहवां वन अपॉन ई की पावर एक्स प्लस वन। अगला है उन्नीसवां सवाल ई की power x minus sine x upon e की power x plus cos x. अगला हमारे पास cos x minus sine x upon cos x plus sine x, ठीक है, ये हो गया। इक्कीसवां नंबर देखिए three tan x minus tan cube x upon one minus three tan square x, formula है, ध्यान रखिए, ठीक है। चलिए अगला सवाल है one upon under root one plus cos four x. अगला है हमारे पास x cube upon x square plus one, बहुत सिंपल चीज है। अगला सवाल हमारे पास है cot x upon log sine x, जो कि आपको दो हज़ार एक में, तीन में, छह में पूछा गया है। अगला सवाल हमारे पास है sec x into cosec x upon में लॉग टेन एक्स, ठीक है। नेक्स्ट सवाल आपके लिए इस तरीके से पच्चीस के बाद छब्बीसवां number tan x upon three plus two tan square x. फिर हमारे पास one minus cos x upon cos x one plus cos x, ठीक है। अगला सवाल है हमारे पास one upon one minus cot x अथवा में करके sine x upon sine x minus cos x, दो हजार पंद्रह और सोलह में पूछा गया। सिंपल चीज है, कॉट को अगर आप साइन कॉस में चेंज करोगे तो वो चीज मिल जाएगी आपको, ठीक है। फिर उनतीस में देखिए sine x into cos x upon a square sine square x minus b square cos square x. फिर अगला सवाल लीजिए Two plus sine two x upon one plus cos two x. और हमारे पास अगला सवाल है one minus sine x upon one minus cos x करके। तो पंद्रह सवाल आपके पीछे हो गए, सोलह सवाल ये हो गए, तो इकतीस सवाल हो गए। इनको बढ़िया से आप स्क्रीनशॉट लीजिए फटाफट से, हम लोग को ढेर सारी मेहनत करनी है समाकलन में, ठीक है। हाँ, तो इनका बढ़िया तरीके से आपको स्क्रीनशॉट लेना है और ट्राई करना है भैया मेरे, ऐसा नहीं कि आप लगाओ ना, इनको लगाना है, देखना है, करना है, सवाल किया करिए और मुझे थोड़ा बता दिया करिए कि आपके कितने सवाल बन गए कितने नहीं बन गए, ठीक है ना। पॉज कर लेना वीडियो, स्क्रीनशॉट ले लेना बढ़िया तरीके से। तो ये इकतीस सवाल ये हो गए आपके, और कुछ सवाल और मैंने लिए, वही मैं कह रहा हूँ कि थोड़ा हमको ज्यादा मेहनत करनी है। इकतीस हो गया था, बत्तीसवां देखिए ये आपको दे दिया कुछ इस तरीके से, one upon x log x, दो हजार दस में पूछा गया सवाल है, बहुत सिंपल है, बहुत साधारण सवाल है। अगला सवाल है one upon sine x minus a into sine x minus b. अगला सवाल है हमारे पास one upon sine x minus a into cos x minus b. अगला हमारे पास one upon a cos x plus b sine x. अगला सवाल है one upon sine x plus cos x. Next सवाल हमारे पास है one upon twelve cos x minus का फाइव साइन एक्स एंड अगला है one upon sine x minus का under root three cos x करके, ठीक है। तो कुल मिलाकर हमारे पास थर्टी एट सवाल है, ठीक है। पहले मैंने आपको पंद्रह सवाल दिए थे, फिर सोलह सवाल, और ये आपके आखिरी के आठ सवाल करके, सात सवाल करके थर्टी एट सवाल हो गए, ठीक है। तो आपको इनको बढ़िया तरीके से स्क्रीनशॉट लेना है, बढ़िया तरीके से देख लीजिएगा। ये पंद्रह सवाल ये हो गए, वीडियो पॉज कर लेना है, स्क्रीनशॉट लेना है, कोई ज्यादा सवाल नहीं है, लगाएंगे तो बात बनेगी, मेहनत करेंगे तो सफलता हासिल होगी, इस बात को हमेशा याद रखना। अगर मेहनत करोगे तभी बात बनेगी, अन्यथा मामला ऐसे ही चलता रहता है, कोई दिक्कत नहीं रहती है। और घबराने की जरूरत है नहीं है। अड़तीस सवाल आप लोग ट्राई कीजिएगा, जितने बन जाएंगे बहुत अच्छी बात है, बोनस की बात है, नहीं बनेंगे हम लोग अगली क्लास में इस पर डिस्कशन कर जरूर लेंगे, ठीक है ना। तो इसी के साथ मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, खुश रहिए, आगे बढ़ते रहिए।